अपने समय में मैंने युनिवर्सिटी में बहुत समय नहीं बिताया था तो यहां मैं आप सभी के साथ उसकी भरपाई कर रहा हूं और आप सब बहुत सौभागेशाली हैं कि आप देश के इतने महत्वपून संस्थान में हैं आपका कैंपस बहुत शानदार है और ये युथ एंट रुथ क्यूं ये कैसे शुरू हुआ पिछले 36 सालों में ये लगातार होता रहा है हजारों लोग मेरे पास आकर हमेशा कहते हैं बहुत सारे लोग सद्गुरु जब मैं 20 साल का था तब आप कहां थे आप अब आए हैं जब मैं 60 साल का हूँ अब मैं क्या करूँ तो वे मुझे अपने जीवन में जल्दी ना आने के लिए दोशी ठहराते हैं तब मैंने सोचा कि हम बाहर निकल कर इस देश के युवा लोगों से मिलेंगे इसलिए Youth and Truth शुरू हुआ और मूल रूप से जीवन का अर्थ है जीवन के बारे में हर किसी की अपनी अपनी राय होती है मगर मुख्य रूप से हमारा जीवन बस समय और ऊर्जा की एक निश्षित मातरा है हम सभी के लिए समय एक ही रफ्तार से निकल रहा है हमारे यहाँ बैठे-बैठे समय टिक-टिक कर रहा है टिक-टिक करके घड़ी आगे नहीं बढ़ रही टिक-टिक करके हमारा जीवन आगे बढ़ रहा है हमारे यहां बैठे-बैठे जीवन खत्म होता जा रहा है तो यह ऐसी चीज है जिसे हम कंट्रोल नहीं कर सकते रोक नहीं सकते, धीमा नहीं कर सकते, उलट नहीं सकते वो बस निकलता जा रहा है हम सिर्फ अपनी उर्जा को मैनेज कर सकते है जीवन के जिस हिस्से को हम यूवा वस्था कहते हैं वो जीवन का ऐसा समय होता है जब आपकी उर्जा सबसे अधिक उलास में होती है अधिकान शूवा इस बात को नहीं समझते उन्हें लगता है कि वे हमेशा इसी तरह रहेंगे विश्वास कीजे ऐसा नहीं है मैं चाहता हूँ कि आप बुजूर्ग लोगों पर ध्यान दे वे किस तरह चलते हैं, हिलते हैं, बैठते हैं, खड़े होते हैं आप समझ जाएंगे कि मैं क्या कह रहा हूँ उर्जा का ये स्तर, उल्लास का ये स्तर हमेशा आपके साथ नहीं होगा सिर्फ जीवन के इसी हिस्से में जिसे हम जवानी कहते हैं, ये संभव होता है तो जब आपकी उर्जा अपने चरम पर होती है अगर आप अपने जीवन में थोड़ी पश्टता और संतुलन ले आएं तो इससे उस उर्जा का बहतर इस्तमाल हो सकता है, वरना ये उल्लास आपके जीवन में आपके खिलाव जा सकता है एक चीज़ जो मैं देख रहा हूँ देखिए अगर हम एक महान समाज एक महान देश या एक महान विश्व चाते हैं हम एक महान देश एक महान समाज नहीं बना सकते हम सिर्फ महान इंसान बना सकते है महान इंसान कैसे बनते हैं किसी न किसी रूप में वेक्तिकत प्रतिभा को सामने आना होगा हर एक मनुष्य, चाहे वो कोई भी हो, हर किसी में एक खास प्रतिभा होती है अगर मैं जो प्रतिशत बता रहा हूं वो गलत हो, तो प्लीज मुझे बताईए जैन्यू में अगर प्रतिशत अधिक या कम है तो प्लीज मुझे बताईए मगर मेरा आंकलन ये है कि दुनिया में जितने लोग इस धर्ती पर अपनी प्रतिभा को प्रकट कर पाते हैं वे एक फीसदी से भी कम है 99 फीसदी उस आयाम को कभी छुए बिना चले जाते हैं बस रोजी रोटी इस संघर्ष उस संघर्ष के बारे में चिंतित रहते हैं उनके अपने विचार और भावनाय लगतार उन्हें व्यस्त रखती हैं एक फीसदी से भी कम लोग अपनी प्रतिभा को सामने ला पाते हैं अगर हम इस दुनिया में इसे दस फीसदी तक बढ़ा पाएं तो ये एक शांदार दुनिया हो जाएगे पहले कभी मानवजाती के इतिहास में पहले कभी किसी पीढ़ी के पास इतनी सहूलियतें और सुविधाएं तथा तक्निकी शक्ती नहीं रही है जो हमारे पास है हम सबसे शशक्त पीडिये हैं मगर ये सशक्ती करन हमारे जीवन को कैसे सशक्त करेगा अगर हम सही चीजें करते हैं अगर हम अपनी उर्जाओं, अपनी बुद्धी और अपनी प्रतिभा का सही ढंग से लाब उठाना जानते हैं तो आज हमारे पास इतनी सुविधाएं हैं कि हमारे अंदर इस धर्ती की सबसे बहतर पीड़ी होने के संभावना है इसे पहले किसी भी पीड़ी के पास इतनी सुविधाएं नहीं थी, जितनी हमारे पास हैं इस तरह की शमताओं वाली ये पहली पीड़ी है तो इसलिए हमने ये युत एंटरुत कारिकरम शुरू किया है ये अंदोलन चलता रहेगा ये सिर्फ विश्व विद्यालेओं और कॉलेजों में जाकर उनसे बात करना नहीं है हम धेर सारे सवाल जवाब इकठा करना चाहते हैं ताकि इस पीड़ी और अगली पीड़ी के पास जिस भी तरह के सवाल हो उनके लिए कुछ समस्दारी से भरे जवाब उपलब दो तो आज मैं आप तीनों से खुल कर कुछ भी पूछने के लिए कह रहा हूँ नमस्कारम सद्गुरू, पूरे JNU समुदाई की ओर से मैं हमारे अनमोल JNU परिसर में आपका स्वागत करती हूँ आज शाम यहां आपकी मौजूद की हमारे लिए सौभाग्य और खुशी की बात है जब आप बोलते हैं तब ही वो काम करता है हम इस कारिक्रम को लेकर बहुत उत्साहित हैं और दर्शकों की विशाल, भीड, हमारा उत्सा और आभार दोनों प्रदर्शित करती है खासकर मंच पर तीन मौडरेटर आपके साथ मंच पर मौजूद होकर अभिभूत है हम आपको और दर्शकों को अपना परिचय देना चाहेंगे मैं अनिमा सोनकर रूसी और मथ्य एश्याई अध्ययन स्कूल आफ इंटरनाशनल स्टेडीज में पीएश्डी कर रही हूं मैं सिर्फ आनन्दित नहीं हूं, आप से मिलना किसी सपने के सच होने जैसा है और इस कारेक्रम का अफिन नहिस्सा बनना मेरे लिए बहुत महत्वपून है नमस्ते सद्गुरू, मेरा नाम सुन्दरेश है, मैं जाकिर हुसेन सेंटर फॉर इंटरनेशनल स्टेडीज से पीएश्डी कर रहा हूं मैं बहुत खुश हूँ, अपनी खुशी व्यक्त करने के लिए मेरे पास शब्द नहीं है अरे आभी योगी है एक अलग योगी, मगर मैं स्कूल आफ इंटरनाशनल स्टाडीज से सेंटर फॉर साउथ एश्डीज में अपनी पीएश्डी कर रही हूं और आपके यूट्यूब वीडियो देखने से लेकर आपके साथ बातचीत तक का सफर बहुत जबरदस रहा है सदकुरू मैं आपको बताना चाहती हूं कि आज रात कारेकर्म किस प्रकार होगा हमने लगभग 10 से 12 सवाल तयार किये हैं जिसकी हम पैनल में चर्चा करेंगे इसके बाद हम सोशल मीडिया पर आए कुछ सवालों को उठाएंगे क्योंकि हम समझते हैं कि हर कोई कैंपस में मौझूद नहीं हो सकता इसलिए हमने ऐसे सवाल चुने हैं जिनसे युवा संबन जोड़ पाएंगे इसके बाद हम आज शाम के शांदार दर्शकों से सवाल आमंत्रित करेंगे धन्यवाद सद्गुरू तो पहला सवाल है जब हमने JNU के विद्यार्थियों और विद्वानों को इस Youth and Truth अभियान के बारे में बताया तो सबसे पहला सवाल इस अभियान के आधार के बारे में उठा तो सच्चाई असल में होती क्या है और आप हर सवाल का जवाब देने के काबिल कैसे है मुझे खुशी है क्या आप पूछ रहें कि सच्चाई क्या है जो भी चीज़ें जीवन के सभी आयामों में कारगर हो वही सत्य होगी है न इस देश में प्राचीन समय से ही सत्यमेव जहते कहा जाता रहा है इसका मतलब है कि सिर्फ सत्यकारगर होता है जब माहत्मा गांदी आए तो उन्होंने उस समय इसे एक राजनितिक नारे की तरह इस्तमाल किया मगर अब आप ऐसी स्थिती में पहुँच गए हैं इसे बोल रहा हूं जो भी जीवन के सभी आयामों में सच में कारगर होगा वही सत्य होगा हेलो जो चीज वास्तव में जीवन के हर पहलू में कारगर होती है वो सत्य ही होगी है न तो मुझे कौन सी चीज काबिल बनाती है यही आपको आज पता लगाना चाहिए क्योंकि मैं नहीं कह सकता कि मैं सभी सवालों के जवाब दे सकता हूँ आपको पता लगाना चाहिए सद्गुरू अगला सवाल ये है आप जानते हैं कि JNU राजनैतिक रूप से जीवन्त परिसर है और इस परिसर में अराजनैतिक होना असंभव है या प्रैक्टिकल नहीं है किसी न किसी तरीके से हमें किसी खास विचारधारा से जोड़ दिया जाता है राइट, लेफ्ट, सेंटर मैं आपको एक उधारन देता हूँ जब मैं इस कैंपल्स में आया तो मुझे तुरंथ हॉस्टल नहीं मिला था तो एक छात्र कारेकरता मेरे पास आया और उसने मुझे अपने कमरे पर आने के लिए कहा मैं उसके कमरे पर गया और जब मैंने वहां देखा उस छोटे से कमरे में पहले से साथ छात्र रह रह रहे थे तो मैंने वहां रहने से इंकार कर दिया और मैं campus के बाहर रहने लगा मगर MA और BA के विद्यार्थियों का एक बड़ा group वहां रहता है और उनके वहां रहने के कारण राजनेतिक गदिविदियों आधी में हिस्सा लेना एक तरह का बंधन हो जाता है तो जब वह राजनेतिक गदिविदियों में शामिल होते हैं तो उन्हें किसी खास विचारधारा से जोड़ दिया जाता है ये पहली चीज है दूसरा उधारण है जब भी हम campus के मुद्दों या राष्ट्रिय अथवा अंतर राष्ट्रिय मुद्दों पर कोई विशेश राय देते हैं तो हम एक खास विचारधारा से जोड़ दिया जाता है आप से मेरा सवाल ये है सद्गुरू कि एक छात्र कोई साइड लिये बिना या स्वतंत्र कैसे रह सकता है ये सिर्फ आपकी यूनिवर्सिटी में ही नहीं देश भर में आम बात हो गई है अगर आप देश के बारे में कुछ बोलने के लिए मूँ खोलते हैं तो वो आपको किसी विचारधारा से जोड़ने की कोशिश करेंगे सिर्फ आपको ही नहीं मुझे भी हर समय लोग मुझे कभी लेफ्ट कभी राइट से जोड़ते हैं कभी-कभी वोई मुझे सेंटर में लटकाना चाहते हैं मैंने हमेशा ये बात साफ की है मेरा सरुकार लोगों से है राश्ट्रियता से भी नहीं मेरा सरुकार बस लोग हैं क्योंकि मैं हर तरह के लोगों के साथ काम करता हूँ, भारत में, भारत से बाहर, राजनेताओं, अभियुक्तों, आदिवासी इस्त्रियों, हर तरह के लोगों के साथ, ठीक है, विद्यार्थियों के साथ, हर किसी के साथ, मेरी चिंता मनुश्य को लेकर है, जीवन, मगर हर हाल में कोई न कोई आपको किसी notice board पर लगाना चाहता है राइड बोर्ड या लेफ्ट बोर्ड या कुछ और ये एक दुर्भागे पूर्ण इस्तिती है क्योंकि ये एक लोकतंत्र को बरबाद करने की प्रक्रिया है अभी ऐसा है मान लीजिए आप right के लिए प्रतिबद हैं मैं left के लिए प्रतिबद हूँ क्योंकि मैं अधिक left दिख रहा हूँ ठीक है तो अब हम प्रतिबद हो चुके हैं तो मैं पूछता हूँ अब secret ballot का क्या काम है हम जानते हैं कि ये तीन लोग right, right के लिए वोट करेंगे ये left को वोट दे का हर कोई जानता है फिर secret ballot का क्या मतलब है एक नागरिक को नेतरत्व चुनने का प्रस्ताव देने का क्या मतलब है तमिल भाशा में लोकतंत्र का मतलब है जननायकम इसका मतलब है कि लोग ही नेता है इसका ये अर्थ है लोग नेता है मगर सभी नेता तय है आप उनसे नेता कैसे बनाएंगे आप लोकतंत्र कैसे चलाएंगे अगर आप जीवन्त लोकतंत्र चाहते हैं तो सबसे महत्वपून चीज ये है कुछ पार्टी कारेकरताओं को छोड़ कर बाकी आबादी किसी भी पार्टी किसी विचारधारा से न जूड़ी हो हम किसी को पांच साल मौका देते हैं अगर वे अच्छा करते हैं तो हम उन्हें एक और मौका देते हैं अगर वे अच्छा नहीं करते कि हम एक जीवन्त लोक्तंत्र हैं मगर पिछले पांच सालों में मैं भारत के जीवन लोक्तंत्र के बारे में मौन हो गया हूँ क्योंकि हम भी उन्हीं की तरह बन गए हैं ये ऐसा है एक सीनियर रिपब्लिकन नेता मर रहा था वो मृत्युशयया पर था मृत्युशयया पर उसने अनुरोध किया कि वो डेमोक्रेटिक पार्टी में शामिल होना चाहता है लोगों ने कहा तूम नहीं तुम जीवन भर रिपब्लिकन रहे हो आपके पिता और आपके दादा भी सभी रिपब्लिकन थे और अब मृत्युशयया पर तुम डेमोक्रेट बनना चाहते हो उसने कहा हाँ मैं एक डेमोक्रेट बनना चाहता हूँ उन्होंने पुछा क्यूं वो बोला मैं चाहता हूँ एक डेमोक्रेट मर जाए स्थिती इतनी खराब हो गई है क्रिपया आप सभी युवा लोग मैं देश के हर नागरिक से मगर खास तोर पर युनिवर्सिटी के युवाओं से ये कह रहा हूँ क्रिपया देश में मुद्दों पर बहस कीजे पक्ष मतलीजे देश के हर मुद्दे पर आपको बहस करनी चाहिए मगर अपने जीवन के इस चरण में आपको पक्ष नहीं लेना चाहिए क्योंकि आप देश में लोकतंत्र को नश्ट कर रहे हैं क्योंकि ये एक जाती समुदाय या धर्म की तरह है मैं इस पार्टी का हूँ आप उस पार्टी के हैं चाहे जो हो जाए मैं सिर्फ अपनी पार्टी को ही वोट दूँगा ये एक सामंती समाज है ये एक लोकतांत्रिक समाज नहीं है इसलिए मैं इस यूनिवर्सिटी और किसी भी उनिवर्सिटी के सभी उवावस अनुरोद करता हूँ कि अभी आपको कोई राजनेतिक पक्ष नहीं लेना चाहिए आपको मुद्दों पर बहस करनी चाहिए और महत्वपून ये है कि जो भी उनका समाधान देगा उन्हें वोट मिलना चाहिए जो भी एक उचित हल बताए उन्हें वोट मिलना चाहिए आपका वोड पहले से ही समर्पित है तो आप लोकतंत्र को नश्ट कर रहे हैं कृपया समत कीजिए हमारे पास जो सबसे कीमती चीज है हम जिन परिशानियों से गुजरते हैं और सभी निउस चैनल हम पर चिलाते रहते हैं यह सब हम सिर्फ इसलिए सहन करते हैं क्योंकि हमारे पास लोकतंत्र है कि पर आप पक्ष लेकर इसे नश्ट मत कीजिए साद्गुरू अब मुझे अपना सवाल पूछने में भी डर लग रहा है क्योंकि मेरा सवाल है मैं एक छात्र कारे करता हूँ मुझे अलग-अलग मंचो खास कर मीडिया पर अपनी संगठन का प्रती निधित्व करने के बहुत से अफसर मिलते हैं और ऐसा करते हुए मुझे काफी पहचान मिलती है मगर जब मैं उनहीं विध्यार्थियों और युवाओं के साथ समवाद करती हूँ जिनके बीच मेरी पहचान है तो वे मुझे साफ तोर पर बहुत विनमरता दिखाने की उम्मीद करते हैं तो खास कर राजनीती में एक महिला के लिए ऐसा क्यों है मैं जो अच्छा काम कर रही हूँ उसकी सफलता के लिए मुझे शर्मिन्द क्यों महसूस कराया जाता है देखिए आप जिस सफलता को सफलता मान रही हैं वो सिर्फ एक पहचान है जिसका मतलब है कि कुछ लोग उसकी सराहना कर रहे हैं जो लोग आज सराहना कर रहे हैं कल सुबह वे पलट कर आपर पत्थर फेकेंगे वही लोग दुनिया का यही तरीका है ठीक है तो किसी की सराहना पर आस्मान में मत उड़िये ये ऐसा है जैसे आप बाहर गए किसी ने आपसे कहा कि आप धर्ती के सबसे शांदार इंसान है तो आप बादल पे उड़ते वे घर पहुँचे कौन से नमबर का बादल? सिर्फ नौ, दक्षिन भारत में बादल का नमबर 11 होता है अब जिस भी नमबर के बादल पर सवार होकर घर पहुचे घर पर लोगों ने आपको आपकी एसलियत बताई और सब भी खर गया इस मोड में मत आईए, उपर मत उड़िये और नीचे भी मत आईए, किसी के कुछ कहने पर ऐसा सिर्फ तभी होता है, जब आप नहीं जानते कि आप कर क्या रहे है अगर आप इस बारे में सपश्ट हैं कि आप क्या कर रहे हैं तो लोग जो चाहें कहें, वे बड़ी बाते कहेंगे लेकिन आप सिमाय जानते हैं, वे बुरी चीज़े कहेंगे मगर आप जानते हैं कि आप क्या कर रहे हैं जीवन में बस यही महत्वपूर्ण है अगर आप इस बात पर फूल जाएंगे कि किसी ने कुछ अच्छा कह दिया या निराश हो जाएंगे कि किसी ने कुछ बुरा कह दिया तो आपके जीवन पर इसका असर होगा आप बड़ी जिम्मेदारी नहीं उठा सकते हैं क्योंकि अगर आप इससे प्रभावित हो रहे हैं कि कोई आपके बारे में अच्छी या बुरी चीजें कह रहा है तो आप अपने जीवन को सिमित कर लेंगे क्योंकि अगर आप बाहर कदम निकालते हैं तो जाहिर है कि तरह-तरह के लोग तरह-तरह की बाते करेंगे लोग मुझ पर हर तरह का आरोप लगा चुके हैं दुनिया भर के आरोप जो एक मनुश्य कर सकता है और जो नहीं कर सकता है सब कुछ मगर जब तक आप जानते हैं कि आप क्या कर रहे हैं उससे कोई फर्क नहीं पड़ता सद्गुरू यहां हम इस सवाल को थोड़ा और आगे ले जाना चाहेंगे हालांकि यह एक खतरनाक सवाल है सवाल कभी खतरनाक नहीं होता है सिर्फ जवाब होता है कैंपुस थोड़ा खतरनाक है शायद नहीं बस जवाब होता है आप मुझे खत्रे में डालना चाहते हैं मुझे कोई परिशानी नहीं है VC ने कहा है कि campus बहुत चांदार है क्या आप थोड़ी आवाज बढ़ा सकते हैं प्लीज तो जब मैं एक विद्यार्थी के रूप में university में आई तो मैं सोचती थी कि राजनीती में क्यों जाएं बस अपना केरियर बनाकर university से चले जाएं तो मेरा नजरिया केरियर केंद्रित था आप क्या सोचते हैं क्या छात्र जीवन और राजनीती एक अच्छा मिश्रण है क्या आपको लगता है कि ये कुल मिलाकर एक अच्छा मिश्रण है देखे पहले राजनीती शब्द को समझते हैं दुर्भाग्य से आज इस देश में अगर मैं कहूं कि वे राजनीती कर रहे हैं तो इसका मतलब है कि वे कुछ बुरा कर रहे हैं दुर्भाग्य पून राजनीती का मतलब है कि आपका काम नीती बनाना है राजनीती से लिए होती है राजनेता का मतलब है ऐसा इंसान जो नीती निर्मान में शामिल है नीती निर्मान किसी राष्ट के निर्मान के लिए जरूरी है या नहीं वो जरूरी है या नहीं तो सबसे पहले राजनीती शब्द का निगेटिव अर्थ हटा दीजे अगर आप राजनीती करके लोगों के साथ बुरे तरीके से चीजें कर रहें तो निश्यत रूप से आपको ये छोड़ देना चाहिए लेकिन अगर आप समझने की कोशिश करते ह कि नीती कैसे बनाई जाती है हो सकता है कि आप भविश्व में राजनेता ना बने पता नहीं मगर हर यूवा को ये जानना चाहिए कि नीती किस तरह बनाई जानी चाहिए किसी समाज या देश के लिए समाधान किस तरह ढूंडा जाना चाहिए हर किसी को इसके बार में सोच वरना हम गैर जिमेदार नागरिक समाज बन गए हैं, जहां हम जाकर वोट तक नहीं देते, क्योंकि हम नहीं जानते कि ये क्या है, हमें लगता है कि राजनीती का मतलब एक दूसरे के साथ कुछ बुरा करना है, नहीं, राजनीती का मतलब है नीती बनाना सीखना, नीती बनान एक खास रूप रेखा तए करना ताकि वो हम सब के लिए काम करें। क्या ये महत्वपूर्ण नहीं हैं। चाहे आप 2 सदस्यों वाला या 4 सदस्यों वाला परिवार चलाने जा रहे हो। या कोई छोटा मोटा कारुबार या कोई संस्ता या देश। क्या ये जरूरी नहीं है, कि आप ऐसा धांचा बनाने का तरीका सीखें, जो सभी सम्बंदित लोगों के लिए कारगर हो, क्या ये हम नहीं है, चाहे आप भविश्य में कुछ भी करें। हम इस पर थोड़ा स्पश्ची करन जाते हैं, तो सद्गुरू आपने अपने एक पुराने विडियो में वामपन्थी जुकाव रखने का जिक्र किया है, आप पोस्टर लगाने का काम करते थे और आप देर रात की बैठकों में शामिल होते थे और पोस्टर लगाते थे, और और यहां राइट विंग का माना जाता है, यहां मगर सद्गुरू यह धारना इसलिए है क्यूकि आपने पहले भी डिमॉनिटाइसेशन के मुद्धे पर सरकार का समर्थन किया, उसके बाद देश में कोई बम विस्पोड ना होने पर भी, तो क्या सद्गुरू? इसे सपष्ट करते हैं क्या सद्गुरू अब दक्षिन पंथी हो गए हैं देखे फिलहाल हम तमिलनाडू सरकार के साथ काम कर रहे हैं जो आप जानते हैं कि अन्ना द्रमुक है कोई नहीं जानता कि वो कौन सी विंग है हम आंद्रप्रदेश सरकार के साथ काफी काम कर रहे हैं उनके बारे में भी मुझे लगता है कि आप तै नहीं कर सकते कि वो कौन सी विंग है और वो विंग केंद्र में बड़ी विंग का हिस्सा थी मगर अब वो नहीं है वो उसके खिलाफ हो रही है हम केरल में काम कर रहे हैं जो वामपंथी है और हम केंद्र सरकार के साथ काम कर रहे हैं अगर आप चाहें तो उसे दक्षिनपंथी कह सकते हैं मैं कह रहा हूं सरकार के साथ क्या समस्या है एक लोकतांत्रिक देश में सरकार का मतलब है लोगों की पसंद है न कोई ये कहे कि मैं लोगों की पसंद का सम्म मैं टइमान करता हूँ, मेरे ख्याल से आप पागल है, आप कक्टर पंथी हैं, आप अपने विश्वासों को लेकर कक्टर हैं, मैं किसी विंक से नहीं जुडाू, मगर जब जन्ता चुनती है, तो चाहे मैं उससे सहमत होता हूँ या नहीं होता हूँ, नीजी तोर पर, चाहे मैं सहमत हूँ या नहीं मैं लोगों की इच्छा के सामने सिर जुकाऊंगा क्योंकि एक लोकतंत्र का यही मतलब है अब महत्व लोकतंत्र का महत्व यही है आपने मेरे बारे में बाते कहीं मैं सिर्फ 14 साल का था ठीक है कृपया मुझे माफ कर दीजे सद्गुरु आप उसे ऐसे पेश कर रहे हैं जैसे वह आपकी गलती थी नहीं नहीं मैंने यह नहीं कहा कि वह मेरी गलती थी मैं बस आपको यह बता रहा हूँ वह सत्तर का दशक था उनीसो सरसठ में चे की मृत्यू हुई आप नहीं समझते उस समय चे हमारे बड़े भाई जैसा था वो मर गया और उसे कैसे मारा गया यह कहानिया हर जगे फैलने लगी और हम सभी में धेर सारी भावनाई थी आज भी मैं लोगों को चे की टीशट पहन कर घूमते देखता हूँ शायद उनमें से काफी लोग जानते भी नहीं होंगे कि वो कौन है उन्हें लगता है कि वो बॉब मारले जैसा कोई है तो उस समय ऐसा लगा जैसे हमारा बड़ा भाई बोलिविया में मारा गया और उस समय देश ऐसी स्थिती में था जहां ऐसा लग रहा था कि इस देश में कभी कोई हल नहीं होगा ऐसा समय था तो हमने सोचा हमारा और बहुत से दूसरे लोगों का मानना था कि सशस्त्र क्रांती के अलावा इस देश के लिए कोई रास्ता ही नहीं है स्कूल में भी ऐसे शिक्षक होते थे जो हमें ये चीज बताते थे हर कहीं रूसी साहित दिखता था हमने खूब पढ़ा और हमने रूसी साहित को अपने अंदर उतार लिया और वो सब सही लगता था और मैं हमेशा गुस्से में रहता था आपको विश्वास नहीं होगा मगर मैं हमेशा गुस्से में होता था क्योंकि हर जगे में अन्याय देखता था घर में सड़क पर हर कहीं राजनीती और धर्में किसी भी जगे मुझे सिर्फ अन्याय अन्याय और अन्याय देखता था इसलिए मैं हर समय 2400 गंटे किसी न किसी चीज को लेकर गुस्से में रहता था जब आप गुस्से में होते हैं तो आप जल्दी समाधान चाहते हैं आप समाधान के लिए इंतजार नहीं करना चाहते आप तुरंत हल चाहते हैं तो तेज समाधान हतियार बंद लड़ाई में नजर आता था दक्षिन में उन दिनों चारू मजुमदार और सुमुलू के नशीले दिन थे हम उस वज़े से जोश में थे मुझे उन दिनों का पश्टावा नहीं है मगर अब हम ऐसे समय में आ गए हैं जहां हम लोकतांत्रिक तरीके से एक संभावना की दहलीज पर हैं इससे पहले दुनिया में कभी ऐसा नहीं हुआ है मैं आपको बताना चाहता हूँ एक मात्र देश जिसने एक अरब लोगों को गरीबी से आर्थिक खुशाली के एक निश्चित स्तर तक पहुँचाया है वो है चीन ठीक है मगर उन्होंने इसे कठोर हिंसक तरीके से किया बहुत सी बार गोलियां चला कर किया मगर उन्होंने बहुत अच्छा काम किया है क्योंकि लोगों को पीढ़ी दर पीढ़ी गरीबी में रखना उन्हें मारने से भी बुरा है जबरदस्ट गरीबी जहां पोशन एक मुद्दा होता है तो उन्होंने जो किया वो अपने तरीके से किया आप उनकी निंदा कर सकते हैं या सराहना कर सकते हैं मेरे लिए वो एक खास समझ है पीढ़ा दायक समझ जिसका उन्होंने इस्तमाल किया और जब उन्होंने वो पा लिया जो वो पाना चाहते थे तो अब वे धीरे धीरे एक लोकतांतरिक प्रक्रिया की और बढ़ने की कोशिश कर रहे हैं कम से कम वे खुली बाजार प्रनाली को अपना रहे हैं मगर भारत में हमारे पास अनूठी संभावना है हम पचास से साट करोर लोगों को अभी भी जबरदस्त गरीबी से खुशहाली के एक ठीक ठाक स्तर पर पहुँचा सकते हैं सिर्फ अगले दस से पंद्रह सालों में हम उसकी दहलीज पर हैं एक लोगतांत्रिक प्रक्रिया के जरिये बिना गोलियों बिना हत्याओं के बिना भारी कंट्रोल के कुछ नहीं कोई बलप्रियोग नहीं हम बिना बलप्रियोग के ऐसा करने में सक्षम है अगर हम ऐसा कर पाए अगर हम सभी एक साथ आएं तो ये होगा वरना हम हमेशा देहलीज पर ही बैठे रहेंगे अभी एक संभावना है हम देहलीज को पार कर सकते हैं मेरे ख्याल से हमें उस संभावना को हकीकत में बदलना चाहिए क्योंकि इससे पहले कभी किसी देश ने 60 करोर लोगों को एक पीड़ी में गरीबी से एक ठीक ठाक खुशाली में नहीं पहुचा है ऐसा कहीं नहीं हुआ है पहली बार इस देश में ये कर सकते हैं तो जब आप युवा थे आप कम्यूनिस्ट थे अब आप ये कह रहे हैं मैंने अपना रुख नहीं बदला है मैं अभी वही हूँ क्योंकि मेरे लिए साम्मेवाद का मतलब है कि एक व्यक्ति समुदाय को अपना ही रूप समझ कर गले लगा ले जो मैं अभी करता हूँ मैं पार्टी में नहीं हूँ क्योंकि पार्टी मेरी समझ से बाहर है मगर साम्मेवाद मेरे अंदर से नहीं गया है हम एक समुदाए हैं जहां हम साथ रहते हैं कुछ हजार लोग जाती, वर्ग, धर्म किसी भी फर्क से परे एक साथ रहते हैं मैंने इशा योग केंद्र आने वाले किसी से भी नहीं पूछा कि आपका धर्म क्या है, आपकी जाती क्या है मैं पूछता ही नहीं क्योंकि ये मेरे मन में ही नहीं आता तो जैन्यू में मैं दक्षिन पंथी कैसे बन गया मैं नहीं जानता तो मुझे लगता है कि आज जब हर कहीं सूचना उपलब्ध है तो युवाओं, शिक्षित लोगों को, आप सभी रिसर्च करने वाले हैं, आपको कम से कम थोड़ा शोद करना चाहिए, ठीक है? बस किसी के बारे में निराधार राय कायम करना, जिससे आप मिले तक नहीं है, ये मैंने हर कहीं खास कर इस देश में देखा है, दुनिया में कहीं और ऐसा नहीं होता, मैं ये देख रहा हूँ, इस देश में जो लोग मुझसे कभी मिले ही नहीं हैं, वे मेरे बारे में मुझस से जाधे जानते हैं, जिन्होंने मुझे कभी नहीं देखा है, ना मिले हैं, ना बात की हैों, वे मेरे बारे में मुझसे जाधा जानते हैं, मेरे ख्याल से आपको उन्हें PhD दे दे देनी चाहिए, क्योंकि वे ऐसी कलपना से भरी research कर रहे हैं तो मैं सरकारों के साथ काम कर रहा हूँ, करता रहूंगा हर किसी को बता दीजे जो भी सरकार चुनी जाती है क्योंकि मैं लोगों की इच्छा का समान करता हूँ मेरी राय बढ़ी नहीं है मेरी राय इस देश के लोगों के मर्जी से बड़ी नहीं है हमेशा सादगुरू अगर हम आपकी बात मान भी ले तब भी यहां सोच बहुत मजबूत है कि दक्षिन पंत की और जुकाव तो है क्योंकि जैसे यहां क्या आप क्या आप मैसूस करते हैं कि यहां 2019 के लिए वोट जुटाने का अच्छा समय है यूथेंट रूथ अभियान के जरीए देखिए ठीक है देखिए अगर मैं आवान करता हूँ मुझे यूनिवर्सिटी से यूनिवर्सिटी जाने की ज़रुरत नहीं है अगर मैं आवान करूँ तो किसी भी पार्टी को काफी वोट मिल जाएंगे ठीक है मगर मैं आपको बताता हूँ मैं आपको बताता हूँ मेरी बेटी मुझसे पूछती है मुझे किस पार्टी को वोट देना चाहिए मैं उसे नहीं बताता मैं उससे कहता हूँ कि तुम्हें खुद सोचना चाहिए वो एक कलाकार है तो मैं उससे कहता हूँ कि तुम्हें सोचना चाहिए कि तुम्हारे और तुम्हारे आसपास के लोगों के लिए क्या अच्छा है चाहे वो मेरे लिए अच्छा ना हो करने का काम नहीं करूँगा, क्योंकि अगर मैं आवान करता हूँ और मान लीजे, एक करोड लोग वोट देते हैं, तो क्या ये लोकतंत्र को नश्ट करना नहीं होगा? आपने एक लोकतंत्र को एक सामंती प्रक्रिया में बदल दिया, कि एक नेता आवान करता है और हर कोई आँक मुन कर किसी को वोट देता है, आप यही बदलने की कोशिश कर रहे हैं, लोग धर्म, जाती, वर्ग और हर तरह की बखवास के आधार पर वोट दे रहे हैं, इसे ब क्योंकि लोकतंत्र की सबसे कीमती चीज यह है, कि सता बिना खून खराबे के बदल सकती है, मानव जाती के इतिहास में ऐसी चीज़ें कभी नहीं हुई हैं, चाहे परिवार में ही सता बदलनी हो, किसी ने किसी का खून बहेगा, हाँ या नहीं, ये ऐसा ही रहा है, मगर पि सद्गुरू, चलिए राजनीती से शोध की ओर बढ़ते हैं, JNU शोध या रेसर्च के लिए प्रसिद्ध है, और इस कैंपस में 8000 विद्यार्थी हैं, जिसमें 50 प्रतिशत से अधिक विद्यार्थी शोध में हैं नई, 5200 शोध में हैं, मैंने कुछ शोध किया है सद्गुरू, एक सवाल कई सालों से मुझे परिशान कर रहा है क्योंकि आपने हमें कोई भी सवाल पूछने की आजादी दी है तो सवाल ये है, शोध क्या है? खास कर समाज विज्ञान में उन चीजों का पता लगाना, जो आपकी दादी पहले से जानती थी नई, नई, मैं शोध को नीचा दिखाने की कोशिश नहीं कर रहा हूँ धेर सारी चीजें हैं, जो हो सकता है कि हमें पता हो मगर फिर भी उन्हें शब्दों में नहीं रखा गया है उसे इस तरह प्रस्तुत नहीं किया गया कि उसे लागू किया जा सके शायद आपकी दादी मां वो सब कुछ जानती थी जो आप रिसर्च कर रहे हैं, मगर वो उसे शब्दों में रख कर उसकी रूपरेखा नहीं बना सकती थी, कि उसे कहीं लागू किया जा सके कोई अपने अनुभव से जानती थी, मगर उसे कहीं लागू नहीं किया जा सकता था तो शोद का मकसद है चीजों को खोजना शायद उन्हीं चीजों को जिनें लोग हमेशा से जानते रहें खास कर समाज विज्ञान में बहुत एक विज्ञान या बाकी चीजों की शोध अलग हो सकती है मगर समाज विज्ञान में बहुत से ग्यानी लोग हमेशा से वो जानते आए हैं इस पर आप शोध कर रहे हैं, ठीक है, मगर फिर भी उसे एक लागू किये जाने लाइक रूपरेखा में नहीं ढाला गया है, जिसे सरकार या किसी संस्थान या किसी और के धांचे में इस्तमाल किया जा सके. तो जो ग्यान शायद आपको पहले से है, उसे एक धांचा देना, और समाज विग्यान बदलता रहता है, क्योंकि समाज विकास करता और बदलता रहता है, तो जो आपकी दादी मा जानती थी, वो शायद उनकी पीड़ी के लिए सही था, मगर हर चीश शायद बदल गई हो, सब कुछ बदल रहा है, इन दिनों हम सिर्फ इस तरह चलते हैं, हलो, कोई सड़क को नहीं देखता, वे गूगल मैप देखकर चलते हैं, तो चीजें बदली हैं, इसलिए रिसर्च महत्वपून हो जाती है, क्योंकि कई चीजें बदली हैं, और बहुत से लोगों को शायद यह हसास नँ हो कि चीजें बदल गई हैं, जब तक यह अच्छे से शब्दों में न रखा जाएं, इसलिए इस तरह के बदलाव लाने की जरूरत है, बहुत सारे लोग इसे समझ नहीं पाएंगे, जब तक यह इस पश्पश शब्दों में न रखा जाएं, इसलिए यह कीम सद्गुरु शोध या रिसर्च के विशे पर मेरा एक और सवाल है, शोध में हमें पांचों इंद्रियों और तर्क पर जोर देना सिखाया जाता है, जब आध्यात्मिक्ता की बात आती है, तो कई वीडियो में आपने कहा है कि पांच इंद्रियां और तर्क आपकी उस वा पास पास जो है उसे ग्रहन करने, मूल रूप से इस दुनिया में काम करने के लिए आपको देखने, सुनने, सूंगने, चकने और छूने की जरुरत होती है, आप इसी तरह से बहुतिक दुनिया को जानते हैं, तो जिन उपकरनों का इस्तमाल आप भौतिक दुनिया के बिकार हैं, बस वो जीवन के एक छेतर तक सिमित है, अगर आप उसे दूसरे छेतर में इस्तमाल करें, तो ऐसा करना बिकार होगा, यह ऐसा है, जैसे आप कार चला रहे हैं, आपने चान देखा, आप जानते हैं कि कलपूर्णिमा थी, आपने गोल चान देखा, और आपको वह जाने की इच्छा हुई, कई बार कार के विग्यापन थोड़े रहसमे हो जाते हैं, और उन्होंने आपको बता दिया, कि अगर आप कार वाकई तेज दोड़ाएं, तो आप चान तक जा सकते हैं, अगर आप बहुत मेहनत करें, तो आप चान से आगे जा सकते हैं, मगर चान पर नहीं जा सकते, क्योंकि चांद पर जाने के लिए आपको अलग तरह के वाहन की जरुरत है, आप अपनी कार में चांद तक नहीं जा सकते, तो इसी तरह अपनी पांच इंद्रियों से आप भौतिक के दाइरे को पार नहीं कर सकते, पांच इंद्रियां सिर्फ भौतिक प् ज्यान आपके आसपास की बहुतिक प्रकृती ही है तो आपको अपनी पांचों इंद्रियों को तेज बनाना चाहिए ये बहुत महत्वपूर्ण है चाहे सब ही के पास 20 बाइ 20 की दृष्टी हो पर एक खास परिस्थिती में हर कोई वो नहीं देख पाता जो एक खास व्यक्त सब्सक्राइब करने चाहिए तो आपको जबरदस ध्यान देना होगा शोद में आपको इस पर ध्यान देना चाहिए पांच इंद्रियों से परे जाने की कोशिश नहीं करनी चाहिए क्योंकि फिर आप समाज को नहीं देख पाएंगे आप कुछ और देखेंगे सद्गुरू एक और बहुत महत्वपूर्ण सोच है जो इस परिसर में बहुत महत्वपूर्ण है वो है नारिवाद और आपने अपने एक पुराने विडियो में कहा है कि नारिवादी बस पुरुष बनने की बेसब्र कोशिश कर रही है नारिवाद के बारे में आप क्या विचार है आप उसे कैसे देखते है देखिए पहले तो पुरुष और स्त्री दो अलग-अलग प्रजातिया नहीं है हमें ये समझना चाहिए कि मान लीजिए पचास साल पहले या सौ साल पहले तकनिकों के आने से पहले जीवन में कुछ चीजें थी जो सिर्फ एक पुरुष कर सकता था इस धर्ती पर काम मुख्य रूप से पुरुष की ताकत से होता था हाँ इनसान की शारेरिक बल से मुख्य रूप से पुरुष की महिलाएं ऐसे काम हाथ में लेती थी जिसमें शारिरिक बलकी खास जरूरत नहीं होती थी जीवन के दूसरे पहलू भी होते वे सभाविक रूप से वो काम करती थी तो दुनिया इस तरह चल रही थी आज महिलाएं बाहर जाकर कई चीजें उदारवाद या नारिवाद के कारण नहीं कर रही है सिर्फ तकनीक के कारण कर रही है तकनीक ने ताकत का मूल ले गिरा दिया है ओ ये शब्द इस्तमाल करना सही नहीं है तकनीक ने ताकत का मूल ले गिरा दिया है अब सिर्फ दिमागी शक्ती माईने रखती है भारत में अभी ताकत महत्वपूर्ण है अगर आप भारत में बसमें चड़ना चाहें तो आपको कुछ ताकत की जरुरत होगी ठीक है मगर तकनीक जैसे जैसे हमारे जीवन के हर पहलू में हर जगे फैलती जाएगी आप उस इस्थिती में पहुंच जाएंगे जहां आपको ये सोचना ही नहीं पड़ेगा कि कौन पुरुष है कौन इस्त्री अभी मैं आपसे बात कर रहा हूँ मुझे क्या फर्क पड़ता है कि आप पुरुष है या इस्त्री सिर्फ कुछ खास रिष्टों में कुछ खास जगों पर पुरुष या इस्त्री होना महत्वपूर्ण है आपके शोद में क्या फर्क पड़ता है कि आप पुरुष है या इस्त्री अगर आपके दिमाग की कुछ कोशिकाएं काम कर रही है तो पुरुष और इस्त्री को अलग करने की ये हद से ज़ादा कोशिश मानों वो दो अलग-अलग प्रजातियां हो एक गलत तरीका है ये उन भेद भावपूर्ण परिस्थितियों की प्रतिक्रिया में हो रहा है जो अतीत में मौजूद रही है मगर इन भेद भावपूर्ण परिस्थितियों का होना ये कुछ हद तक सही है मैं कहूंगा कि काफी हद तक सही है मगर ये पूरी तरह सही नहीं है ये सही नहीं है कि इस देश या इस दुनिया की सभी महिलाओं का शोशन किया गया है ये सच नहीं है बहुत सी महिलाओं ने बहुत अच्छा जीवन जिया है हाँ, हो सकता है कि उन्होंने कभी अपने घरों से निकल कर बाहर काम न किया हो मगर उन्होंने बहुत शांदार जीवन जिया अपने हिस्से का काम बहुत अच्छी तरह किया तो पुरुष और स्त्री को कुछ पाने के लिए हमेशा अपस में लड़ना पड़ता है, ये एक गलत सोच है नारिवाद के बारे में बात करने के बजाए, मैं कह रहा हूँ स्त्री प्रकृती को समाज में बराबर मूले मिलना चाहिए, इसका मतलब है एक चीज होनी चाहिए देखिए, अगर आप ऐसा महौल बनाते हैं कि सबसे शक्तिशाली इंसान ही जीवन में आगे बढ़ सकता है, तो पुरुष प्रकृती हावी होगी पुरुष प्रकृती से मेरा मतलब पुरुष से नहीं है, एक स्त्री किसी खास स्थिती में अधिक पुरुष प्रकृती दिखा सकती है, मगर स्त्री प्रकृती का मिटना इस प्रजाती का नुकसान है अगर आप स्त्री प्रकृती से जूड़ी हर चीज़ खो देते हैं, हर कोमल चीज़, खुबसूरत चीज़ खो जाती है, बस इसलिए, क्योंकि हमने एक असब्भे समाज बनाया है, जिसमें जब तक कि आप इस तरह नहीं होते हैं, आप जीत नहीं सकते, तो आप मानव जाती क को नश्ट कर रहे हैं, स्त्री प्रकृती की सुंदर्ता चली जाए, तो कुछ समय बात पुरुष सोचेंगे कि वो आखिर जिन्दा क्यों है, हाँ, ऐसा होगा, तो किसी भी शांदार समाज के लिए, ये बहुत महत्वपूर्ण है कि हम ऐसा एको सिस्टम बनाएं, जहां प खास तरह से रखा जाता था, एक बार फिर हम आधुनिक दुनिया में वही सिस्टम बना रहे हैं, सबसे शक्तिशाली का आगे बढ़ना, चुहा दौड, जो भी आप इसे कहना चाहें, अगर आप ऐसा करते हैं, तो आप स्त्री प्रकृती को मार डालेंगे, शायद स्त्री क नहीं, स्त्री कामयाब हो सकती है, वे खुद को पुरुषों जैसा बना लेंगे और कामयाब हो जाएंगी, मगर क्या ये मानव जाती के लिए बहुत बड़ा नुकसान नहीं है, कि कहीं न कहीं आप मानते हैं कि स्त्री प्रकृती एक कमजोरी है, इस विचार को छोड़ना ह होगा, स्त्री प्रकृती कमजोरी नहीं है, ये ताकत का दूसरा रूप है, इसमें जीवन दूसरी तरह से व्यक्त होता है, जैसे पुरुष एक तरह से व्यक्त होता है, स्त्री प्रकृती दूसरी तरह से व्यक्त होती है, योग में पुरुष प्रकृती को दाहिना, मगर हम बराबरी पर हैं दो पुरुश और दो महिला हैं। बिलकुल सद्गुरू। سद्गुरू, हम चात्र अपने घ़रों में परिवार से मिलने वाले भावνातमक सुक्त से दूर रहते हं। अपने करियर के लिए हम बहतर अफसर की खोज में बाहर जाते हैं। उसमें हम विप्रीत लिंग का साथ खोशते हैं, कुछ लोग रिष्टों में पढ़ जाते हैं, जो धीरे-धीरे शारीरिक अंतरंगता में बदल जाता है. सद्कुरू, सवाल ये है, कि फिर हम एक पीड़ी के रूप में इस पर खुले आम चर्चा क्यों नहीं कर सकते, या शादी से पहले सेक्स आज भी एक अपवित्र चीज मानी जाती है? देखिए, ये किसी तरह का नुस्खा नहीं है, हर व्यक्ति के अपनी जरुरत होती है, अभी हमें ये समझना चाहिए, इस समाज में हम इंसानी का मुक्ता को इस तरह संभालते आए हैं. एक लड़की के किशोरवे में आने से पहले, उसे बोल दिया जाता था, तुम्हारी शादी इस लड़के से होगी, 6-7 साल की उम्र में, शादी नहीं होती, मगर उसे कहते तुम्हारे अंकल का बेटा उस लड़के से तुम्हारी शादी होगी, लड़के से कहते तुम्हें उससे शादी करनी हैं, तो उन्होंने एक दूसरे को देखा नहीं है, एक दूसरे से मिले नहीं है, मगर उन्हें भावनाओं के स्तर पर जोड़ा जा रहा है, वे चाहते हैं कि एक दूसरे को छूने से पहले वे दोनों भावनाओं के स्तर पर अच्छे से जुड़ जाएं, य तक आपकी भावनाएं किसी से जुड़ चुकी होती हैं, तो आप अपने शरीर को संभाल लेते हैं, आप पागल नहीं हो जाते, क्योंकि आपकी भावनाएं किसी से पहले जुड़ चुकी हैं, तो 15-16 साल का होने पर लड़की की शादी कर दी जाती हैं, 17-18 साल का होने तक अरिरिक जरूरत, दोनों को कम उम्र में हल कर दिया जाता है, और उन दिनों एक दो साल में बच्चे आ जाते थे, तो वो वेस्ट हो जाते थे और जीवन चलता रहता था, ठीक है, आज हमारा जीवन बदल गया है, क्योंकि जब तक आप शिक्षा पूरी करते हैं, वो कम से कम 24-25 साल की उम्र में होते हैं, पीएचडी का मतलब है 30, 35, मैं नहीं जानता कितनी, ये इस पर निर्भर करता है कि आपके प्रोफेसर कितने उदार हैं, तो मान लेते हैं कि शिक्षा का आउसत समय 25 साल की उम्र है, जब तक उन्हें रोजगार मिलता है, और वे कही सेटल होकर आर्थिक सुरक्षा पाते हैं, वे 30 साल के हो जाते हैं, ठीक है, इनसान के हार्मोन 15 से 30 साल के बीच सबसे चरम पर काम करते हैं, आप लोगों को साधूँओं की तरह जीना नहीं सिखा रहे, आप उन्हें कोई साधना नहीं सिखा रहे, जिससे वे अपनी उर्ज चीज का हल नहीं खुजना चाहते, तो आप एक अस्वस्त समाज बनाएंगे, बहुत अस्वस्त समाज, जो दुर्भागे से हमारे समाज में हिंसक तरीकों से व्यक्त हो रहा है, क्योंकि हमने इनसान की मुलभूत जरूरतों का हल नहीं को जाए, पहली चीज है, पोशन, अग कोई एक व्यक्ति नहीं, आप जिस प्रजाती के हैं, वे प्रजनन की इछा करती है, इसे इसी तरह बनाया गया है, यह प्रजनन की चाहत इस प्रजाती के जीवित रहने के लिए है, अगर लोग प्रजनन नहीं करेंगे, तो मानव नसल खत्म हो जाएगी, है ना? तो आपक को कई चीज़ें पता चलती हैं मगर शुरू में सब कुछ अस्पष्ट होता है तेखे मैं बताता हूं मान लीजिए आप 10-11 साल के हैं उस समय आपने लोगों को देखा तो वे बहुत साधारन दिखे अचानक 14 साल की उम्र में किसी के शरीर का हर छोटा उभार अपने आप में एक पूरी दुनिया हो जाता है क्योंकि आपके हार्मोन हर चीज़ को प्रभावित करने लगते हैं एक तरह से आपके हार्मोन आपकी बुद्धी को बंदी बना लेते हैं ये बुरा या अच्छा बताने की चीज़ नहीं है ये एक कुदरती प्रक्रिया है कुछ लोग हो सक अगर वे उसके परे जाते हैं तो उनके लिए शांदार है उनके लिए मजबूरी नहीं होती वो इसके परे चले जाते हैं उस व्यक्ति के लिए शांदार है मगर आप पूरे समाथ से इसके परे जाने की उमीद करें ये बेवकोफी है ऐसी कोई चीज नहीं होती है तो हम आज भी भावुक लोग हैं, जब चीजे जरूरी भावनाओं के बिना होती हैं, तो लोगों को कश्ट होता है, धेर सारे लोगों को, कुछ लोग इससे उपर हैं, मगर लोगों को कश्ट होता है, तो हमारे देश में, हमारे समाज में, इस पर चर्चा होनी चाहिए, कि सामा चुरू, हाला कि आपके पिछले विस्तृत्र जवाब में मुझे अपने सवाल के जवाब की थोड़ी जहलक मिल गई है, मगर फिर भी मैं पूछना चाहूंगी, तो मेरा ये विश्वास था, या वास्तव में मुझे ये विश्वास दिलाया गया कि एक जीवन में एक ही साथी होना चाहिए, मगर जब मैं देखती परकती हूँ, तो ये पूरी तरह से एक ही साथी वाले संबंद अब नहीं दिखते, ये सोची खतम हो चुकी है, आप इस बारे में क्या सोचते हैं? वो खतम नहीं हुआ है, हो सकता है जेन्यू में खतम हो चुका हो, बाकी की दुनिया में ये वाकई खतम नहीं हुआ है, चाहे आप अमेरिका चले जाएं, जहां इतना खुलापन प्रतीत होता है, वहां भी, जब लोग शादी करते हैं, तो उन्हें विश्वास होता है कि य जीवन भर के लिए है, लेकिन हां, दो साल बाद जीवन समात हो जाता है, ये दूसरी बात है, मगर जब वे शादी करते हैं, तो उन्हें यकीन होता है कि ये जीवन भर के लिए है, तभी वे हीरे पर पैसे खर्च करते हैं, उन्हें लगता है कि ये जीवन भर की बात है, व अब लोग कम उम्र में मिलते थे, तब उनकी शक्सिय ठोस नहीं होती थी, वे 17-18 की उम्र में मिलते थे, तब दो लोग बहुत आसानी से एक हो जाते थे, अब वे 30 की उम्र में मिल रहे हैं, दोनों ठोस हो चुके हैं, दो ठोस चटाने, मगर मैं देखता हूँ कि अगर लोग कम उम्र में शादी करते हैं, तो वे साथ निभाते हैं, अगर लोग 50 साल के बाद शादी करते हैं, तो वे भी निभाते हैं, क्योंकि वे फिर नर्म हो जाते हैं, चटान पिगल जाती है, तीस से पचास के बीच की उम्र ठोस चटान की तरह होती है मजबूत शक्सियत तब तक्राव होता है अगर वे होशियार होंगे इससे परे कुछ खोज लेंगे खैर एक विवा हो या बहु विवा या जो भी अगर आप ध्यान दें तो हमें ये महत्वपून चीज समझने की जरूरत है कि हम सब यहाँ है आप और मैं यहाँ है इसका मतलब है कि कुछ समय पहले एक पुरुष और एक स्त्री का मिलन हुआ था हो सकता है आप सोचे वे माबाप हैं वे प्यार नहीं करते वे सेक्स नहीं करते वे कुछ नहीं करते किसी पुजारी के मंत्र पढ़ने से शायद आप पैदा हो गए नहीं ऐसा नहीं है किसी की शारीरिक जरूरत थी उसे उन्होंने शादी से पूरा किया और इसलिए हम यहाँ हैं और अब हम एक खास उम्र में अपने जीवन के एक चरण में जब आप 18 के हो जाते हैं तो आप हमेशा शादी के खिलाफ हो जाते हैं लेकिन जब आप 3 साल के थे तो आप शादी के हक में थे अपने माता पिता की शादी के हक में जब आप 3 साल के थे तो क्या खुश नहीं थे कि आपके माबाप की शादी अच्छी चल रही है जब आप 18 के होते हैं, तो आप बिना बंधन के सेक्स और शादी न करने के बारे में सोचते हैं, मगर 50-55 के होने के बाद, एक बार फिर आप स्थाई रिष्टा खोजते हैं तो ये सोचना आपका काम है, क्योंकि ये आपका जीवन है, कि आप तै करें कि आप ऐसा जीवन चाहते हैं, जहां आप हमेशा अपनी भावनाओं के लिए कोई साथी खोजते रहें, या आप इसे इस तरह हल करना चाहते हैं, कि आप अपनी बुद्धी और समय को कुछ और बन जाएगी, वरना आपको हर दिन किसी को खोजने के लिए आसपास घुमना पड़ेगा, नहीं मैं ये इसलिए कह रहा हूँ, क्योंकि मुझे बहुत बुरा लगता है, अमेरिका में मैं लोगों को जानता हूँ, और आप जानते हैं कि वहां अब हजारों लोग मुझ से आज कोई आकर उन्हें ले जाएगा, ये बहुत बेंकर है, आप इसे जो चाहें कहें, मगर मुझे लगता है कि ये बहुत दैनी हैं कि 45 साल की स्त्री को एक उचित महौल में प्रेम और समान मिलना चाहिए, वो वहां बैठ कर इंतजार करती है कि कोई अजनबी उसके रास्त करने वाली है, जब वो उसकी ड्रिंक या डिनर का बिल चुकाता है, ये भेंकर दुख की बात है, ये भेंकर है कि आपकी कोई गरीमा नहीं रह जाती, इसका मतलब ये नहीं कि हर कोई उस रास्ते पर जाए, मगर आपको कोई सामाजिक धांचा तोड़ने से पहले सभी के कल जिनितिक धांचा या समाज का मनुवज्ञानिक धांचा उसे तोड़ने से पहले हमें सोचना चाहिए कि क्या हमारे पास बहतर विकल्प है, एक वैकल्पिक प्रनाली के बिना अगर आप मौझूदा धांचे को तोड़ेंगे जो काफी अच्छा चल रहा है, तो सब अस्ति मूल्यवान और कीमती था, जीवन के विभिन पहलूँ उपर आपके जो विचार थे, जो हमारे उठाए गए सवालों और आपके दिये गए उत्तरों में आए, वे महत्वपूर्ण थे, इससे पहले कि हम चर्चा को आज शाम उपस्थित इस बहतरीन श्रोता समूग के नाम की एक ऐसी सीक्रिट सोसाइटी से समबंदित बहुत सारी सामगरियों से हो रहा है, जो मीडिया, फाइनेंस नेटवर्क और फार्मा नीतियों के माध्यम से पूरी दुनिया पर नियंतरन कर रही है, यहां तक कि अनेक लीडर, गुरू और पुजारी उनके नियंतरन मे नहीं हूँ, हम सेमत हैं, देखिए, मुझे लगता है कि आप डैन ब्राउंड पढ़ रहे हैं, यू मीन अनिकेत, अनिकेत आप जहां कहीं भी हो, देखिए, यह यूरोपिये संस्कृति का हमेशा से हिस्सा रहा है, वैसे हम भी इन दिनों काफी हद तक इससे प्रभावित हो रहे हैं, लेकिन यूरोप में सीक्रेट स्कूल अद्भूत माने जाते रहे हैं, यहां तक की प्रसिद लोग जैसे सुकरात, अरस्तू, ये लोग, वो भी सीक्रेट स्कूल के हिस्से थे, कोई अपने स्कूल को गुप्त क्यों रखेगा, क्योंकि समाज हर उस चीज़ पर अत्याचार करने के लिए तैयार है, जिससे वो सहमत नहीं है, अत्याचार, सिर्फ अत्याचार होने पर ही कोई स्कूल सीक्रेट हो जाता है, है न? तो सीक्रेट स्कूल परंपराएं यूरोप में इतनी अधिक इसलिए हैं, क्योंकि कटर धार्मिक विश्वास रखने वाले हर उस चीज़ को दबा रहे थे, जो उनके अनुसार बस दस लोगों को भी कठा कर लेती थी, वे उसे नश्ट कर देना चाहते थे, वे उनको मार देते थे, इसलिए उन्होंने सीक्रेट स्कूल चलाए, इस बीच जिसे आप इलुमिनाटी कह रहे हैं, और बाद में इसने खुद को फ्री मेसेंज के रूप म जो मिश्र गए थे, क्योंकि उनको अन्जान देश में जिवित रहना था, तो वे सभी तरह के उपाए कर रहे थे, कि जिवित कैसे रहा जाए, अपने बीच उन्होंने कोड विक्सित किये, और एक दूसरे से कोड भाषा में संपर्क और संभाद किया, जिससे कि वे उस आक जानते हैं कि पिरामेड और बालबेक मंदिर को बनाने के लिए कुछ पत्थर तराशने वाले भारत से गए थे, 42 सो या 43 सो साल पहले बने लेबनान के बालबेक मंदिर के बारे में इस बात के सपष्ट रिकॉर्ड हैं कि उन्होंने एक फिनिशियन मंदिर बनाया था, जिस भाग गया, खैर, तो बाद में ये फ्री मेसेनरी बन गया और फ्री मेसेनरी ने एक शक्तिशाली रूप ले लिया, फिर ये अमेरिका पहुंचा और इसने बहुत शक्तिशाली रूप ले लिया, क्योंकि वहां लोग इसाइक कटरता के जबरदस्त दवाब में थे, तो मु मारतों की डिजाइन बहतरीन है, मैं अनेक फ्री मेसेंस मंदिरों में गया हूँ, क्योंकि मुझे उनके डिजाइन बहुत पसंद है, उन्होंने बहतरीन डिजाइने बनाई है, क्योंकि जियोमेटरी उनकी संस्कृती का एक महत्वपून हिस्सा है, शायद इसी कारण से कोई क लिखता है और यह कहता है कि वे भारत से आये थे, क्योंकि भारत में योग संस्कृती ने जीवन के जियोमेटरी पहलूओं पर खुद को पूरी तरह से केंद्रित किया है, एक तरह से योग का अर्थ है, अपनी जियोमेटरी को ब्रहमांडिय जियोमेटरी की सीध मे लाना, जिससे की जीवन का आपका अनुभव इस तरह से उपर उठे कि ये ब्रहमांड किसी तरह से आपका प्रतिबिम्ब हो जाए, या आप ब्रहमांड का प्रतिबिम्ब बन जाए, आप इसे जैसे भी देखना चाहें, तो जहां भी हम जियोमेटरी की गहरी समझ को देखते हैं, हम ये सोचते हैं कि जरूर यहां योगी रहे होंगे, क्योंकि प्राचीन काल में जियोमेटरी का ये स्तर तब तक नहीं आता था, जब तक कि आप में कोई भीतरी प्रक्रिया न चल रही हो, अब भलेई लोग जियोमेटरी को बाहर की और एक अलग स्तर पर पढ़ रहे हैं, लेकिन उन दिनों इतनी जटल जियोमेटरी को समझने का एक मात्र तरीका अपनी खुद की बनावट के अध्यन का था, कि ये शरीर कैसे बना है और ग्रहों और अंतरिक्ष की घटनाओं पर ध्यान देकर इसे समझा जाता था, तो एक समय ऐसा था जब वे कुछ चीजों को नियंतरित करते थे, लेकिन सभी सीक्रेट स्कूलों के बारे में बढ़ा चड़ा कर बाते की जाती हैं, और अनिकेत, आजकल वे जादा कुछ नियंतरित नहीं कर रहे हैं, डोनाल्ड ट्रम्प बहुत सारी चीजों को नियंतरित कर रहे हैं। पुरुष का सीमन कितना महत्वपूर्ण है? क्या अपने सीमन को बरबात करना हमें आध्यात्मिक रूप से नुकसान पहुँचा सकता है? देखिए आप जानते हैं कि आपकी शारेरिक मौजूदगी का अधार सीमन या वीर है, आप चाहे पुरुषों या महिला, आपके शरीर को बनाने के लिए जिम्मेदार सामगरियों का पचास प्रतिशत ये हैं। हमारे पास चमडी है, हमारे पास चमडी के ऊपर की कोशिकाएं हैं, हमारे पास बाल हैं, हमारे शरीर के अनेक पहलू हैं, आप जानते हैं दिल, गुर्दा, लिवर, वेगर वेगर, अपने आप में इन सारी कोशिकाओं की कुछ न कुछ शमताएं हैं, लेकिन सीमन के शमता का स्तर जबरदस्त है ये एक पूरा नया जीवन बना सकता है आज आप तोचा की एक उपरी कोशिका को लेकर प्रयोग शालह में बहुत कुछ कर सकते हैं और शायद हम आपका क्लोन भी बना दें तो शम्ता यहां भी है लेकिन इसका स्तर उन कोशिकाओं के स्तर जैसा नहीं है जिन्हें आप सीमन या वीरे कह रहे हैं तो योग संस्कृति में हम इसे वीरे कहते हैं वीरे को हम वज्र भी कहते हैं जिसका अर्थ है स्थिर्ता या हीरा जो सबसे कठोर चीज है तो मानव शरीर में वीरे को वज्र की तरह समझा जाता है जिसका अर्थ है कि अगर आप इसका उप्योग करना जानते हों तो ये सबसे शक्तिशाली चीजों में से एक है तो इसका उप्योग करने का मतलब ये है कि आप इसका उपयोग बच्चे पैदा करने के लिए कर सकते हैं ये एक तरीका है खेर ये सवाल इसलिए आया क्योंकि आप इसका उपयोग हॉस्टल की चादर को बरबाद करने में कर रहे हैं ठीक है अगर आप इसका इस तरह से उपयोग कर रहे हैं तो आप मजबूर हैं, आप जो कर रहे हैं, वो कर रहे हैं। ये कोई ऐसी बात नहीं है जिस पर नैतिकता के आधार पर कोई राय बनाई जाए। सवाल ये है कि कोई किस हद तक मजबूर होकर कुछ कर रहा है। लेकिन क्या इस शरीर की किसी भी चीज़ को एक दूसरे स्तर पर काम करने के लिए रुपांत्रित किया जा सकता है। बिल्कुल केवल सीमन ही नहीं, इस शरीर की हर चीज़ को रुपांत्रित किया जा सकता है। देखिए, मान लीजिए, अगर मैं आप सभी को सूप बनाने की सामगरी दूँ, आप सभी को एक जैसी सामगरी दूँ, तो क्या आपको विश्वास है कि आप सभी लोग एक जैसा सूप बनाएंगे? नहीं, आप 500 प्रकार के सूप बनाएंगे, हलाकि सामगरी एक ही है, यही हम सब के साथ इस समय हो रहा है, हम सभी बुन्यादी रूप से एक ही सामगरी से बने हैं, लेकिन देखिए कि हम एक दूसरे से कितने अलग हैं, क्योंकि सूप अलग है, तो अगर मैं आपको सूप बना के साथ होता है, केवल सीमन के साथ ही नहीं, अपने मन और शरीर के हर आयाम को आप किसी जबर्दस चीज में रुपांतरित कर सकते हैं, या आप इसे साधारन बना सकते हैं, या आप इसे गंभीर समस्या में बदल सकते हैं, जीवन के हर पहलू को, ऐसा ही जीवन के इस यही उर्जा देखिये लोग शाभदिक अर्थ लेते हैं लेकिन अगर आप किसी विशेश चीज जैसे तुझा के उपर की कोशिका को पैदा करना चाहते हैं तो शरीर इसे इतंनी सारी उर्जा खर्च कर रहे हैं, तो सुभाविक है कि इसमें एक शम्ता है, लेकिन क्या आप में उसे खोजने की काबलियत है, क्या आप वो खोज करना जानते हैं, क्या ऐसा करने के लिए आप के पास साधना और मार्ग दर्शन है, ये एक प्रश्ण चिन है. धन्यवाद सत्कुरू, अब हम अपने बहतरीन और थैर्यवान श्रोता समोग के सवालों को लेंगे. एक विनम राग्र है कि अपने सवाल उची आवाज में ना बोलकर माईक पर पूछें, और कृपया एक व्यक्ती एक ही सवाल पूछें. कुछ लोगों के पास माईक है, इस इसलिए आपको अपने लिए माईक देखना होगा. नमस्कार गुरु जी. गुरु जी, आपने कहा है कि केवल एक प्रतिशत लोग अपनी प्रतिभा तक पहुँच पाते हैं. आपने हमेशा हम से कहा है कि हम भीतर की ओर मुड़ें. तो हम भीतर कैसे मुड़ें और अपने भीतर हम क्या खोजें? मैं कह रहाओं कि केवल एक प्रतिशत लोग अपनी प्रतिभा तक पहुँच पाते हैं. और आप कहते हैं कि हमें इस प्रतिभा की उप्योग के लिए भीतर मुड़ने की ज़रूरत है. हम भीतर कैसे मुड़ें और हम क्या देखें? यहाँ पर दो चीज़ें आपस में मिल गई हैं. मानविय प्रतिभा को बाहर लाने के लिए आपको बाहरी महौल और भीतरी महौल दोनों की ज़रूरत है. बीतरी महौल केवल यह है कि आपको सहज होना होगा. जीवन में आपको पूरी तरह से आराम से रहना होगा. ज्यादा तर लोग हर्जमें कि आपा धापी में लगे हैं आपको सहज होना होगा सहज होने का अर्थ है किसी ने मुझसे कॉलेज में पूछा हमें कैसे पता चलेगा कि हम सहज है योग के इंद्र में हम एक कोब्रा टेस्ट करते है आप इस बारे में पहले से जानते हैं इस बारे में आप पहले से जानते हैं उन में से कुछ जानते हैं देखिए अधिकांश विशेले जीव ऐसे होते हैं विशेश रूप से कोब्रा ऐसे होते हैं और मधुमक्यां ऐसी होती हैं और यहां तक की मकडियां भी ऐसी ही होती हैं, वे आपको देखते नहीं हैं, जादा सुनते भी नहीं हैं, कोबरा तो पूरे बहरे होते हैं, साप जादा तर बहरे होते हैं, वे कुछ भी सुन नहीं सकते, लेकिन वे आपके शरीर का रसायन महसूस करते हैं, अगर आप जंगल तो दिखाई थी जिसमें मैंने एक कोब्रा को अपने हाथ में उठाया है, सिर से पकड़ कर नहीं, बस ऐसे ही, वो पालतू साप नहीं, एक जंगली साप है, ठीक है, वो हमारे साथ दो दिनों तक रहा, फिर पहाडों में छोड़ा है, वहां आया था, इसलिए पकड़ लिया, तो अगर किंग कोब्रा आपको डस ले, तो आपके पास 20-40 मिनट का जीवन बाकी रहेगा, उसके पास एक हाथी को मारने जितना विश होता है, ठीक है, वो किंग कोब्रा, जिसे आपने देखा वो लगबग 13 फिट का है, उसके पास किसी हाथी को मारने के लिए पर्याप्त विश है, लेकिन मैंने उसको ऐसे पकड़ रखा है, वो बस वहीं है, क्योंकि वो केवल आपके शरीर के रसायन को महसूस करता है, अगर आप उसे थोड़ी भी चिंता दिखाते हैं, तो वो आपको लपक लेगा, क्योंकि उसे खत्रे का हैसास होता है, आपकी चिंता उसके लिए खत्रा है, तो हम आपका कोब्रा टेस्ट ले सकते हैं, ये देखने के लिए कि आप सहज हैं या नहीं, अगर आप सहज हो जाते हैं, तब भी क्या सामाजिक परिस्थितियां आपको अपनी प्रतिभा को बाहर लाने की अनुमती देंगी या नहीं, जब आपके पास काफी कटर सामाजिक बनावट होती है, जब आपके आजपास काफी कटर धर्म होते हैं, तो वे आपकी अपनी प्रतिभा को बाहर लाने की अनुमती नहीं देते, वो ये पक्का करेंगे कि आप उनके द्वारा बनाए नियमों से बंदे रहें, तो एक सामाजिक महाल और एक भीत्री महाल ये बनाना महत्वपून है, मुझे लगता है कि आज आप अपने आजपास की किसी भी तरह की कटर परिस्थिती या दबाव वाली परिस्थितियों से भाग सकते हैं, आप उस जगे को छोड़ सकते हैं, 100-200 साल पहले किसी स्थान को ऐसे छोड़ना संभव नहीं था, लेकिन आज अगर आपको ऐसी परिस्थिती मिले, जो आपके जीने के तरीके के लिए बिल्कुल साहयक नहों, तो आप उस जगे को छोड़ सकते हैं, और कहीं और जा सकते हैं, है न? ये अतीत में संभव नहीं मुझे स्ट्रेस है, मुझे स्ट्रेस है, क्या ये किसी तरह की काबलियत है? ये काफी हद तक ऐसा हो गया है, विशेश रूप से मैनेजमेंट छेत्र में, अगर आप CEO हैं, तो आपको कम से कम अलसर होना चाहिए, वरना आप एक अच्छे CEO नहीं है, आप कड़ी मेहनत नहीं कर रहे हैं, ऐसा इसलिए है क्योंकि हम तनाव को एक प्राकृतिक घटना मान रहे हैं, नहीं, तनाव होने का मतलब सिर्फ ये है, कि आप अपने सिस्टम को संभाल नहीं पा रहे हैं, आपको अपने शरीर को संभालना, अपने शरीर के रसायन को संभालना, विचारों और भ जैसे बनाना, जैसी आप चाहते हैं, यह आपका काम है, है न? दुनिया में हर चीज 100% आपके तरीके से नहीं होगी, कभी भी नहीं. लेकिन कम से कम इस एक व्यक्ति को आपकी इच्छा नुसार चलना चाहिए, है न? इस समय ये वेक्ति आपकी इच्छा के हिसाब से नहीं चल रहा है ये एक बड़ी समस्या है मैं आज यहां इसलिए आया हूँ कि आपकी खुशाली के लिए साधन और टेक्नोलोजी प्रदान कर सकूँ जिससे की कम से कम आप अपने भीतर वैसे बने जैसा आप होना चाहते हैं अगर आपके पास चॉइस होती कि आप अपने भीतर कैसा होना चाहते हैं तो आप क्या चुनेंगे खुश होना या दुखी होना आपको अभी बताना होगा मैं आशिरवाद देने वाला हूँ पहस की जा सकती है, लेकिन आप अपने लिए जो चाहते हैं वो सौ प्रतिशत स्पष्ट है, सहज होने की बात करें तो उसके अनेक तरीके हैं, लोगों से ये सवाल पूछा जा सकता है, वे बोलेंगे सहज होने का अर्थ है शान्ती, एक बार ऐसा हुआ, क्या मैं चुटकुल ठीक है, तो शंकरन पिल्लाई एक आकरामक पती था, वो हमेशा अपनी पत्नी को परिशान करता था, कभी पीटता था, कभी यौन प्रतारना देता था, कभी गालियां देता था, हर रोज ये सब करता था, लेकिन उसकी पत्नी हमेशा बहुत शान्त रहती थी, एकदम शान् एक दिन वो उसपर चिलाया, लेकिन वो एकदम शान्त रही फिर उसने पूछा, तुम ये कैसे करती हो मैं तुमको गालियां दे रहा हूँ हर रोज कुछ बुरा कहता हूँ कभी-कभी मैं तुमसे बुरा वैभार करता हूँ लेकिन मैंने तुमको कभी भी गुस्से में नहीं देखा, तुम हमेशा शांत रहती हो, तुम ये कैसे करती हो, उसने कहा मैं टॉलेट साफ करती हो, क्या, मैं तुमको गालियां देता हूँ, तुम टॉलेट साफ करती हो, उसने कहा हाँ, यदि तुम मुझको गाली देते हो, उसने कहा मैं घर के सारे टॉलेट साफ करूँगी। उसने पूछा लेकिन टॉलेट साफ करना तुमको शांत कैसे रखता है। वो बोली मैं तुम्हारा टूथ ब्रश इस्तमाल करती हूँ। तो इसे संभालने के कई तरीके हैं। आडिटोरियम के बाहर सेकड़ो विद्यार्थी हैं। इसलिए हम बाहर से एक सवाल लेंगे। हलो सर, मेरा नाम मुहमद अक्मल है और मैं JNU का विद्यार्थी हूँ। मेरा सवाल आपसे ये है कि दरसल मेरे दिमाग में एक अलग प्रश्न था। लेकिन इस समय मेरा सवाल ये है कि जब आप अमेरिका में थे आपने हमेशा वहां कहा कि भारत सबसे बड़ा जीवन्त लोक तंत्र है। लेकिन अब चार सालों के बाद आपने ये कहना बंद कर दिया है। तो वो क्या चीज है जिसने आपको अब ऐसा कहने से रोग दिया है। मतलब आपने ऐसा कहना क्यों बंद कर दिया है कि हम सबसे बड़े जीवन्त लोक तंत्र हैं। नहीं नहीं मुझे लग रहा है कि आप मेरी बातों का शाब्दिक अर्थ पकड़ रहे हैं। इन चार सालों के कारण नहीं बस मैं देख रहा हूं कि हम भी अमेरिका की तरह होते जा रहे हैं। या तो हम रिपब्लिकन हैं या डेमोक्रैट। मेरे पिता एक रिपब्लिकन थे, मेरे दादा एक रिपब्लिकन थे, इसलिए मैं भी रिपब्लिकन हूं। ऐसा एक Republican ने कहा, तो एक दूसरा व्यक्ति बोला, एक Democrat ने उसे पूछा, मान लो तुम्हारे पिता बेवकूफ थे, और तुम्हारे दादा भी बेवकूफ थे, तो तुम क्या होगे? उसने जवाब दिया, मैं एक Democrat होँगा. तो एमरिका दुर्भागे से पिछले कुछ दशकों में इस तरह से विभाजित रहा है, लेकिन भारत में ऐसा नहीं था, लेकिन अब मैं कहूँगा, कि शायद पिछले दस सालों से ये इतना विकृत हो गया है, हर व्यक्ति किसी दल से संबंदित है, ये लोकतंत्र का विनाश सभी को चुनाओ के तीन महीने पहले इस पर विचार करना चाहिए, तब आप ये देखना शुरू करें, कि इन लोगों ने क्या किया, क्या उन्होंने राष्ट के लिए कुछ किया, क्या उन्होंने राष्ट के लिए कुछ नहीं किया, क्या उनको एक और मौका दें, या अपनी बुद्धी से इसका अंदाजा लगाना चाहिए। अपनी बुद्धी से इसका अंदाजा लगाना चाहिए। अगर पांच साल पहले ही हम तै करके बैठे हों कि हम किसे वोट करेंगे फिर तो इस पूरी प्रक्रिया का कोई मतलब ही नहीं है। अगर आपको लोगतंत्र बनाए रखना है तो ये बहुत महत्वपून है। सद्गुरु इस चर्चा को जारी रखने के पूरे मूड में दिख रहे हैं। हलाकि हमारे पास बहुत थोड़ा समय बचा है तो शायद श्रोताओं से एक और सवाल लेकर हम इस इवेंट का समापन करेंगे। नमस्कार सद्गुरु, मेरा नाम तमन्ना है। मेरा आपसे सवाल ये है कि हम अपनी पीड़ी और हमारे माता-पिता की पीड़ी में काफी सारा पीड़ी का अंतर देखते हैं। और कई बार तो ऐसा होता है कि… मैं नहीं, हमारे और आपके बीच कोई अंतर नहीं है, मैं आपसे काफी युगा हूँ। कभी-कभार ऐसा होता है कि हम अपने जीवन से कुछ चाते हैं और वे हमेशा उससे सहमत नहीं होते हैं और हमारे बीच संगर्ष हो जाता है। यहां तक कि हम उनको खुश रखने के लिए कभी-कभी अपनी इच्छाओं को दबा देते हैं। तो हम इस संगर्ष से कैसे निप्टें। देखिए, प्लीज बैठ जाईए। यह समस्या केवल आपकी पीढ़ी के साथ नहीं है। दुर्भागे से यह समस्या हर पीढ़ी के साथ है। मुझे यह बात बड़ी बेवकूफी भरी लगती है कि हर पीढ़ी को एक ही समस्या होती है। अगर हम सीखने के मोड में हैं, तो कम से कम हमारे पास एक नई समस्या होनी चाहिए। हर पीढ़ी की एक ही समस्या है। हलाकि 25-30 साल पहले वे भी युवा थे। लेकिन अचानक वे ऐसा विवार करते हैं जैसे वे इसी रूप में धर्ती पर अफ़तरित हुएं। तो क्योंकि आपके माता-पिता यहां नहीं है तो मैं उनसे बात नहीं कर सकता। इसलिए मैं आपसे बात करूँगा। अगर आप अपना जीवन अपने तरीके से बनाना चाहती हैं और वो तरीका आपके माता-पिता या आपके समाज या आपकी यूनिवरसिटी से मेल नहीं खाता। ऐसा हो सकता है कि आप जो चुने वो सिर्फ आपके माता-पिता के ही खिलाफ न हो बलकि शायद आपके सहपाटियों के भी खिलाफ हो शायद आपके संस्थान के भी खिलाफ हो शायद उस समाज के भी खिलाफ हो जहां परहती है तो अगर आप अपनी चीज करना चाहें तो आपको समझना चाहिए कि आपको उसके लिए कीमत चुकानी होगे आप जिस अकेली चीज के शिकायत कर रही है वो ये कि आप उस चीज की कीमत नहीं चुकाना चाहती है जीवन इस तरह कभी नहीं चलता अगर आप वो करना चाहें जो आप करना चाहती है और वो आपके आस्पास के लोगों की चाहत से मेल नहीं खाता तो वो आप से इसकी कीमत वसूल करेंगे अगर आपकी इच्छा आपके लिए इतनी महत्वपून है तो उसकी कीमत चुकानी चाहिए लेकिन अगर अपनी छोटी सी इच्छा पूरी करने की कीमत बहुत अधिक लगती है तो आप सौभाविक रूप से पीछे हट जाएंगे ये कुछ बाजार जाने जैसा है आप कुछ फूल खरीदने जाती है बेचने वाला उसकी कीमत 2000 रुपे बताता है फूलों के लिए आप इंकार करती है मुझे फूल चाहिए लेकिन नहीं क्योंकि वो बहुत अधिक कीमत मांग रहा है ऐसा जीवन के हर कदम पर होता है जब हम कुछ करना चाहते हैं तो उससे एक कीमत जूड़ी होती है हमें उसका मुल्यांकन करना चाहिए क्या मैं ये मूल्य चुकाना चाहती हूँ जो मुझे चाहिए क्या वो मेरे लिए इतना महत्वपूर्ण है कि मैं ये कीमत देने को तयार हूँ या मैं उसकी ये कीमत नहीं देना चाहती ये नीजी बात है हर किसी के लिए पहले से तह चीज नहीं होती है यह नीजी बात है, कुछ लोगों के लिए इतनी जरूरी होती है कि वे कोई भी मूले देने को तयार हैं कुछ लोगों के लिए इच्छा बस थोड़े समय टिकती है, वे इसे छोड़कर आगे बढ़ जाते हैं दोनों में बुराई नहीं है, दोनों सही है सवाल दिल्चस और लुभावने हैं, तो हम कहेंगे आपने मेरे उत्तर के बारे में कुछ नहीं कहा और हम उत्तरों से भी असहमत नहीं हो रहे हैं ये केवल जेनियू की तारिफ कर रही है, ये मुझे शामिल नहीं कर रही क्या ये मेरी पहली ड्यूटी नहीं है? सद्गुरू, क्या हम कुछ और सवाल ले सकते हैं? मैं तयार हूँ, मैं तयार हूँ क्योंकि हमारे पास बहुत सारे सवाल हैं सद्गुरू, मेरा सवाल ऐसे नहीं, क्या आपने लेडी गागा को देखा है? सद्गुरू मेरा सवाल शिक्षा प्रणाली के बारे में है जो हर जगा और खासकर भारत में अपना ही गई है यह लॉड्शिप माफ कीजिये मैं एक वकील हूँ तो सद्गुरू मेरा सवाल है कि हमारे देश की आदर शिक्षा प्रणाली कैसी होनी चाहिए जिससे हम देश के हर व्यक्ति की भौतिक जरूरतों का ध्यान रखते हुए जीवन के हर आयाम की खोज कर सकें धनिवाद देखिए ऐसा कोई सिस्टम नहीं है जिसे आप लोगों के लिए बना सकें क्योंकि हमारे जीवन का समय सिमित है और शिक्षा हमारे जीवन का एक छोटा हिस्सा है ऐसा सिस्टम जो सभी को जीवन के हर पहलू का नुभव करवाए नहीं ये इस तरह काम नहीं करेगा किसी की रूची पढ़ाई में है उसे उस दिशा में जाना चाहिए कोई बस एक रोजगार चाहता है उसे उस दिशा में जाना चाहिए किसी के पास दूसरे प्रकार की काबलियत है उसको उस दिशा में जाना चाहिए मुझे लगता है कि शुरू में ही मैं कहता हूँ कि बारह की उम्र तक सभी परियाप्त रूप से साक्षर हो जाते हैं वे इस देश में कम से कम एक या दो भाशाएं पढ़ सकते हैं आप अंग्रेजी भाशा और आप स्थानिय भाशा पढ़ सकते हैं जो भी आपकी मात्री भाशा है इन दो भाशाओं को आप पढ़ सकते हैं और कागस पर लिखी बात को आप समझ सकते हैं हमें बच्चे को 12 बर्स तक इस इस्तर तक लाना चाहिए, हमें उनको बहुत सारी चीजों से भरना नहीं चाहिए, बस भाशा और समझ, मैं जो पढ़ता हूं वो समझता हूं, इतना काफी है, अगर आप 12 साल की उम्र तक उन्हें इतना काबिल बना दें, तो आप मुल्यांकन कर सकते हैं कि कौशल के आधार पर कौन जा सकता है, उसी चीज में थोड़े उंचे इस तर पर किसे जाना चाहिए, किसे पढ़ाई की दिशा में आगे जाना चाहिए, ये करना जरूरी है, अगर ऐसा नहीं होगा, तो सभी शिक्षा की मशीन में जबरदस्ती धके ले जाए लोग आत्मत्याएं कर रहे हैं, एक या दो नहीं, तो हजार सोल में 18 बरस से कम के 17,600 युवाओं ने आत्मत्या की, जिसमें लगभग 7,000 बच्चे 15 बरस से कम उम्र के हैं, अगर 12, 13, 14 साल के लड़के और लड़कियां खुद को मार रहे हैं, तो क्या हम अपने समाज में क कुछ बुनियादी गलती नहीं कर रहे हैं, हैलो, बड़ी उम्र में नहीं, बलकि 12, 13 की उम्र के लड़के और लड़कियां, जब वे उर्जा से भरपूर होने चाहिए, उस समय वे अपना जीवन खत्म कर रहे हैं, तो बात साफ है कि हम बहुत बुनियादी गलती कर रहे है है न, और दुरभागे से इन आत्महत्याओं में से 90 प्रतिशत शिक्षा से संबन देता है, कुछ दूसरी चीज़ें परिवार या कुछ और, लेकिन इन में से 90 प्रतिशत शिक्षा से संबन देता है, निश्यत रूप से हमें शिक्षा पर विचार करने की जरूरत है कि अच्चे को सम्हालने का सबसे कुरूर तरीका है। नमस्ते, मैं बाहर हूँ। मेरे दो सवाल हैं, पहला ये कि हम अच्छा केरियर कैसे चुने। और दूसरा कि आपको क्या लगता है कि मूल रूप से तकनीक या खास तौर पर आर्टिफिशल इंटेलिजन्स शिक्षा में कैसे सहायता कर रही है। ठीक है। हम पहले दूसरे सवाल का उत्तर देंगे क्योंकि पिछले दो सालों से लोग मुझे अंतर राश्ट्रिय सम्मेलनों में आर्टिफिशल इंटेलिजन्स पर बोलने के लिए बुला रहे हैं। उन्हेंने जब पहली बार बुलाया, मुझे समझ नहीं आया कि मुझे क्यों आमंतृत किया। मैंने कहा मैं बनावटी बुद्धी नहीं हूँ, मैं कुद्रती बुद्धी हूँ, आप मुझे बनावटी बुद्धी के लिए क्यों बुला रहे हैं। फिर उन्होंने बताया कि ये सभी की समस्या है, कि अगर बनावटी बुद्धी आ गई, तो हम अपनी नौकरियां खो देंगे। मैंने कहा इसका मतलब है कि आपको छुटियां मिलेंगी, जिसकी आपको हमेशा तलाश रहती है। अगर इस धर्ती पर मशीने सारा काम करें, तो इसमें समस्या क्या है? लोगों के लिए तो बहुत अच्छा होगा। मुझे लगता है कि अगर मशीने सभी मेहनत वाले काम करने लगें, आप यहीं देख सकते हैं। जैसे कि जैनियू में आपने जो कुछ बनाया है, मान लिजे कि आप इसका निर्मान कर रहे हैं, तो आपको इसे बस एक कुदाली और एक लोधन्ट से करना हैं। आपको कितना सारा काम करना पड़ेगा, क्योंकि मशीन और दूसरी चीज़ें आ गई हैं, कितना काम कम हो गया है, जिसके कारण आपकी बुद्धी को नए अफसर मिलें, अगर आप एक लोधन्ट से मेहनत कर रहे होतें, तो सिर्फ आपकी मान स्पेश यहीं बढ़ती हैं। तो अब इस समय दुनिया के जादातर काम जो आप कर रहे हैं और अधिकान शिक्षा जो दे रहे हैं, वो मूल रूप से सूचना ही कठा करना है, सूचना का भंडार करना, उसका विशलेशन करना, एक खास तरह से जोड़ना और लोगों के सामने अलग-अलग तरीके से जानती है, है ना, लगता है उससे सब कुछ आता है, आप उससे कुछ भी पूछिए, बिना पल के जपकाए, वो आपको दुनिया की हर चीज बता देगी, हाँ या नहीं, तो ऐसा समय आ रहा है, अब ये बस पांच से दस साल की बात है, जो चीज आप आज पांच साल के शो कर देगी, ये मेरे साथ हुआ जब मैं छोटा था, मैंने पहली बार कैलकुलेटर देखा, पैना सौनिक या सोनी कैलकुलेटर, उससे में वो लगभग सौ रुपय का था, सपाट कैलकुलेटर, हो सकता है आपको आजकल ऐसा सरल कैलकुलेटर ना दिखे, वो बहुत सरल था, जब उन्होंने पहली बार मुझे दिखाया, टुक टुक टुक, गणित तयार, तो मेरे मन में पहला विचार ये आया, कि फिर मैं ये बेकार सी गणित क्लास में क्यों जा रहा हूँ, अगर ये मशीन मेरे लिए जोड गुना कर सकती है, भाग दे सकती है, कॉस थिटा, साइ हर चीज कर सकती है, तो ये लोग हमें इन चीजों से क्यों परशान कर रहे हैं, मैंने कहा बस मुझे ये चीज दे दो, मैं कभी गणित की क्लास में नहीं आऊँगा, मैं आपको वो सारे उत्तर दे दूगा, जो आपको चाहिए, मुझे कोई भी सवाल दो, मैं उसका हल दू लगता है, ये बहुत अच्छा है, ये बहुत अच्छा है, वाकई बेहतरीन है, क्योंकि जैसे आपका शारेरिक काम मशीनों ले ले लिया था, भौतिक मशीने, मेक्यानिकल मशीने, अब आपकी बुद्धी का काम एक अलग तरह की मशीन ले रही है, मुझे लगता है कि हर चीज पर काम हो जाएगा और सफाई से होगा, तो अब लोग क्या करेंगे, ये एक बड़ा सवाल है, यही तो गुफा मानव ने सोचा था, जब आपने उसको पत्थर उठाने की मशीन दिखाई थी, कि जब ये मशीन आईगी तो मैं क्या करूंगा, तो वो गुफा क्यों मैं है, हाँ, अगर मशीने नहीं होती, तो आप ही कहीं पत्थर उठा रहे होते, है न, क्योंकि मेक्यानिकल मशीने आई, इसलिए आज आप इस योनिवर्सिटी में हैं, कल को अगर एक बुद्धी की मशीन आती है, तो अपनी जानकारी पर काम करने के मामले में आप जो भी कर सकते हैं, आज से पांच से दस साल बाद मशीने उससे बहतर करेंगी, और ये कोई बड़ा सूपर कंप्यूटर नहीं होगा, ये बस आपकी जेब में होगी, ये उतनी छोटी मशीन होगी, एक छोटी सी मशीन, इन सभी दिमागों द्वारा किये जाने वाले काम से जादा काम करेंगे, हम तारकिक बुद्धी द्वारा चीजों को जोडने के कामों की बात कर रहे हैं, सूचना, चीजों को जोडना और उन्हें प्रस्तुत करना, ये काम मशीन आपसे बहतर करेंगी, ये आपको मेल और संभावनाएं बताएगी, सारा शोध तीन दिन में हो क्योंकि मानवता के लिए एक महान समय आ रहा है, जिसमें हमें शारेरिक शरम नहीं करना होगा, हमें बुद्धी का काम भी नहीं करना होगा, सिर्फ तब आप इंसान के अंदर मौझूद बुद्धी के दूसरे आयामों की खोज करेंगे, तारकिक बुद्धी आपकी आप जिसे इंटलेक्ट कहते हैं उसे बुद्धी कहते हैं योग संस्कृती में, बुद्धी मैं आपसे एक सवाल करता हूँ, आप मेंसे जो जाग रहें और सो रहें उनको इसका उत्तर देना चाहिए, अगर मैं आपसे पूछूँ कि आपको एक तेज बुद्धी चाहिए या सुस्त, आपका चुनाव क्या होगा? तेज, तो जाहिर है कि बुद्धी काटने का उजार है, है न? आप इसे चाकू की तरह तेज चाहते हैं, तो हमारी शिक्षा प्रनाली के साथ जो हो रहा है और हम जिस तरह से समाज को बना रहे हैं, दरसल हम हर चीज करने के लिए चाकू का उप्योग कर रहे हैं, पिछले कुछ महीनों में मुझे ये कई बार याद आया है, क्योंकि मुझे लगता है कि एक बार फिर से बरसों के बाद मैं फिर से मोटर साइकल चला रहा हूँ, पिछले 30 बरसों में मैंने जितनी चला ही उसे जादा, तो कुछ यादें व मोटरसाइकल चला रहा था बस एक सीरे से दूसरे सीरे तक देश की सीमा तक पहुंचता फिर वापस आता फिर दूसरी दिशा फिर दूसरी दिशा मैं बस अपनी जेब के पैसे गिनता था और आगे की यातरा की किलोमिटर ठीक है तो एक बार ये कुछ ऐसा है जिस पर आपको को शोध करना चाहिए, कुछ दिन ऐसे होते थे, जब मैं तीन दिन और तीन रातों तक लगातार चलता रहता था, बिना रुके, बिना थके और बिना सोए, मैंने अपने सिस्टम में कुछ चीजें की थे, क्योंकि आप में से किसी ने सवाल किया था, क्या सीमन या वीरे को किस और चीज में बदला जा सकता है, यदि आप अपने सिस्टम में कुछ चीजें करें, तो ये उर्जा से इतना भर जाता है, कि तीन रात और तीन दिन तक उस जमाने की सडकों पर 250 सीसी की यजदी मोटर साइकल पर चलते जाते हैं, जावा मोटर साइकल आज के समय जैसा नही बड़ी बाई क्या हाईवे, फोर लेन, कुछ नहीं, सभी सिंगल रोड, गड़ों से भरी, पीठ तोड़ू, लेकिन मैं लगातार 72 से 75 गंटों तक बिना रुके चलता रहता था, केवल एक पेट्रोल पंप से दूसरे पेट्रोल पंप तक, तो एक पूरी रात बाइक चला पर मैं मद्ध प्रदेश और उत्तर प्रदेश के बीच में कहीं था, सुबह सुबह मैंने अपनी बाईक एक धाबे पर रोकी, सोचा कि एक चाय पी कर थोड़ी देर आराम करूंगा, फिर आगे बढ़ूंगा, मेरी चेन थोड़ी ढीली हो गई थी, मुझे नहीं पता, कि मैं हर समय उस पर सवार रहता था, तो मैं किसी पर भरोसा नहीं करता, इंजन के काम से लेकर हर चीज खुद करता, लेकिन चेन थोड़ी धीली हो गई थी, पूरी राद की राइट के बाद मैं वहां बैठा था, तब ही मैंने देखा मुबारक मेकानिकल वर्क्स, हाथ से देखा साइन, मैंने उस और एक लंबे जवान लड़के को देखा, मैंने का क्या तुम मेरी चेन टाइट कर सकते हो, क्योंकि चेन को टाइट करना कोई बड़ी टेकनोलोजी नहीं है, बस हाथ बहुत गंदे हो जाते हैं, तो मैंने सोचा कि ये उसे करने देते हैं, तो उसन मैंने हाँ कहा और पूरे उत्साह के साथ आगया, फिर मैंने देखा कि उसके हाथों में बस एक छेनी और एक हथोड़ा था, मैंने का रुको, तुम क्या कर रहे हो, उसने कहा रहे मैं ये कर सकता हूं, मैंने का तुम्हारे पास कोई और अजार नहीं है, फिर मैं उसकी और हथोड़े से करता था, वो शायद कर लेता, लेकिन ऐसा करने के बाद वो मशीन आखरी बार ठीक हो रही होगी, उसके बाद उसका काम खत्म, ठीक है, मैंने का तुम मेरे मोटर साइकल को हाथ मत लगाना, ये मैं इसलिए कह रहा हूं, क्योंकि इस समय हमारी शिक्षा व् परना वो अच्छी नहीं होगी, अगर आप हर चीज करने के लिए एक तेज ऑजार का उप्योग करेंगे, तो ये पक्का है कि आप चीथोडों में नजर आएंगे, इसी कारण 30, 40, 50, 60 बरस की उम्र में भी लोगों को नहीं पता कि वे अपने विचारों और भाबनाओं को क इस तरह संभाले, आप कब सीखेंगे, क्या आप 10,000 बरस जीएंगे, वो समय कब आएगा जब आप सीखेंगे, कि अपने विचारों और भाबनाओं को कैसे संभाले, आप इसे तनाव कह सकते हैं, बेचैनी कह सकते हैं, कस्ट कह सकते हैं, पागलपन कह सकते हैं, मूल रूप से आप अपने विचारों और भावनाओं को संभालना नहीं जानते बस इतनी सी बात है ना इसलिए है क्योंकि आप बुद्धी के एक पहिये पर सवार हैं जबकि बुद्धी के अनेक पहिये हैं केवल एक पहिया घूम रहा है दूसरे या तो फस गहीं या आपने कभी इनकी खोज नहीं की तो ये बहुत महत्वपूर्ण है कि जब बनाव्टी बुद्धी आ जाएगी तो आप जो कुछ भी तारकिक बुद्धी से कर सकते हैं एक छोटी मशीन कर देगी अब मुझे लगता है कि लोग दूसरे आयामों की खोज करेंगे मुझे लगता है मेरी एहमिय और मैं आप कहा है आप कहा है ओ स्क्रीन पर मैं बाहर बैठी हूँ मैं जे न्यू में एक PhD स्कॉलर हूँ और मैं हमेशा नैतिक असमंजस में रहती हूँ कि जब मैं मैंस का खाना खाती हूँ तो वो कभी भी standard का नहीं होता है हम खाने के mood में तो जाते हैं लेकिन हम खाना नहीं चाहते और मैं अन्थ में काफी सारा खाना बरबाद कर देती हूँ तो मुझे समाधान चाहिए मैं उस खाने को खाने का mood कैसे बनाओ जिसे मैं कते ही पसंद नहीं करती क्योंकि मैं देखती हूँ कि लोग खाने के एक दाने के लिए मर रहे हैं और मैं यहाँ पर खाने को बरबाद कर रही हूँ सारी सुविदाएं मिल रही हैं लेकिन मैं वो खाना नहीं खा पाती मैं खाना बनाने वालों को बताने की चाहिए जितनी महनत कर लूँ की थोड़ा यदि आप इस बात का डेमो चाहते हैं कि आपको इस मेस के खाने को कैसे खाना चाहिए अगर आप दे सकें हाँ, अगर आपको डेमो चाहिए, तो आप मुझे डिनर पर लेके चलें, अपने मेस में. सद्गुरू, दुरभागी से मेस का समय पहले ही खतम हो चुका है. ओ, हम बहुत लेट हो गए हैं. ये कुछ ऐसा है, किसी भी संस्थान में, ये एक हमेशा की समस्या है. यहाँ तक कि हमारे स्कूल के बच्चे, हलाकि हम उनके लिए अनेक तरह का खाना पकाते हैं, बच्चे, खाने के बारे में शिकायत करते हैं. मुझे याद है, मेरी बेटी स्कूल में पढ़ रही थी, तो मैं एक महमान के रूप में, एक माता-पिता के रूप में, पसंद नहीं, उसकी शिकायत है कि हर रोज खाने की खुश्बू एक जैसी होती है. मुझे लगता है कि हर संस्थान में ये समस्या है, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता कि आपको किस तरह का खाना दिया जा रहा है, ये समस्या होती है, लेकिन ऐसे बहुत सारे लोग हैं, जो घर के खाने के बारे में भी शिकायत करते हैं, ठीक है? तो मुझे लगता है कि आप एक काम कर सकती हैं, मुझे ने पता कि ये संभव है या नहीं, लेकिन मैं फिर भी ये कह रहा हूँ, वाइस चांसलर यहाँ पर हैं, ये बस एक सुझाव है, मैं आपको बता नहीं रहा, आपको एक काम करना चाहिए, आपको कुछ लोगों की एक टीम बनानी चाहिए, और आपको जाकर एक किचिन में काम करना चाहिए, साल में एक हफते, अलग-अलग लोग, तब कम से कम पता होगा कि दोश किस पर डालें, दक्षिन पंथ पार्टी, वाम पंथ पार्टी, अगर वे पकाते हैं, कौन अच्छा पकाता है, अगर वे अच्छा खाना पकाएं, तो शायद कुछ मेल भी हो जाए, सद्गुरू, जब भी मुझे किसी रोल मॉडल की किसी उपलब्धी, या महान क्षमता के बारे में पता चलता है, तो खुद भी उसे अपना बनाने की, उसे हासिल करने की, एक सहज इच्छा पैदा होती है, लेकिन फिर उस इच्छा की गहराई की वज़े से मुश्किल खड़ी हो जाती है, तो जीवन की ऐसी इच्छाओं तक असल में पहुँचने का सही तरीका क्या है? देखिए ये रोल मॉडल वाला काम, बड़ा पश्चिमी विचार है, जिसे हमने अपना लिया है, हर व्यक्ति को बाकी सभी से अलग बनाया गया है, ये बहुत महत्वपूर्ण है कि हर इंसान अपने अंदर की खास चीज़ को खोजे, और उस बुद्धी को प्रकट करने के बारे में सोचे, जो हम खुद हैं, अगर हम किसी और के द्वारा किये जा रहे काम को करने की कोशिश करेंगे, तो एक चीज़ है, कि ये शायद आसान हो, क्योंकि रास्ता तय है, वो पहले से ही उस पे चल चुके हैं, तो मैं भी वही करूँगा ऐसा करना असान है, लेकिन आप कह रहे हैं कि वो भी मुश्किल है, लेकिन जीवन की सुन्दर्ता है अपनी खुद की पूरी संभावनाओं को खोजना, न कि किसी और से बहतर कुछ करना, न कि कुछ ऐसा करना जो दूसरों ने किया है, आपका किसी और से बहतर होना, इसका कोई महत्व नहीं है, और आपका किसी और की तरह होना भी महत्व पूर्ण नहीं है, कोई भी दो लोग शरीर वा मन से एक जैसे कभी नहीं होते, है न, हलो शरीर वा दिमाग से आप दो लोगों की कभी भी तुलना नहीं कर सकते ये एक तरह का है और वो दूसरी तरह का है, पूरी तरह से लग कभी भी ये दो चीजें एक सी नहीं हो सकती जो करना है वो कीजिए तो मानव होने की ये खुबसूरती है किसी की नकल करके इसे नश्ट मत कीजिए नकल को अपने विकास के पिछले चरण में ही हमें छोड़ देना चाहिए था क्या आप समझे हमें इसे वहीं छोड़ देना चाहिए था लेकिन रोल मॉडल होने के बारे में ये चीजें इसलिए बनाई गई है क्योंकि इस विशय पर एक पूरी अमेरिकी विचारधारा है जहां पर वे आपको हमेशा बताते रहते हैं कि अपना जीवन कैसे मैनेज करें इंडस्ट्री कैसे मैनेज करें कैसे काएं ये कैसे करें अपने बाल कैसे रखें हर चीज हर चीज का स्टेंडर्ड सेट है एक इंसान के बाल दूसरे के बाल से अलग हैं इनको एक ही तरीके से नहीं रखा जा सकता है ना इनको समान रूप से नहीं रखा जा सकता, सिर की बाद छोड़िए, बाल भी बाल भी अलग हैं, है ना? तो लोग मुझसे पूछते रहते हैं, सद्गुरु आप ऐसे बन गए, आपके रोल मॉडल कौन है, मैं उनको बताता हूँ, देखिए, मैंने कभी किसी मॉडल के साथ रोल नहीं किया, तो मुझसे ऐसी चीजे ना पूछें, ये रोल मॉडल का चक्कर आप छोड़ दीजे, अ साथियों का असर ना हो, प्रोफेसर का, माता-पिता का, समाज का कोई असर ना हो, ऐसा इस्थान चुनिये, जहां पर आपको भोजन वा अन्य चीजों की मदद उपलब दो, अपनी जरुरत के मुताबिक, वहां पर कम से कम तीन से दस दिन गुजारिये, और धिहान से देख चाहेंगे, इस पर विचार करें, कुछ ऐसा ना करें जो कोई और कर रहा है, अगर ये कीमती जीवन है, तो मैं इस जीवन को कहां लगाना चाहूंगा, ये पेशे का या किसी और के जैसे बनने का सवाल नहीं है, ये कमाने या किसी और के जैसा जीवन जीना नहीं है, सवाल देखें कि आज से 25 साल बाद ये आपके लिए कुछ माइने रखेगा, आप जो भी करने की योजना बना रहे हैं, 50 सालों के बाद भी ये माइने रखेगा, जीवन के अंत में अगर आप मुड कर देखें, तो क्या आप एक संतोस से भरे इंसान बन कर मरेंगे, ये चीज आपक तरीका नहीं है। सबसे पहले तो ये सवाल मेरे दिमाग में बचपन से आता रहा है कि धर्म क्या है और दूसरी चीज ये किस तरह खत्रे में है और क्या धर्म को अपनाना वाकई ज़रूरी है। देखिए, मैं कुछ मिनट लूँगा, उसने एक सवाल पूछा है। बिलकुल, बिलकुल। ये छोटे हिस्सों में बढ़ गया। मूल रूप से ये 100-200 राष्ट्रों का समूँ था। एक ही जमीनी हिस्से में स्थित था। जिसे आज हम भारतिये उपमहद्वीप कहते हैं। लेकिन हला कि बहुत सारे राजनीतिक राष्ट्र थे, बाहर के लोग इस जमीन को हमेशा हिंदुस्तान कहते थे। आज भी अगर आप अरब में जाएं, जैसे लेबनन और जॉर्डन या ऐसे स्थानों पर, आपको लेबनन में हजारों ऐसी औरते मिलेंगी, जो आज भी हिंद नाम लेती हैं। ये एक नाम है, क्योंकि उनकी भाषा में हिंद का अरथ है भारत। मैंने उनसे पुछा, पहली बार जब मैं गया मुझे आश्यर हुआ, आप इंडिया नाम क्यूं ले रही हैं। मेरा मतलब है लेबनन में आप भारती क्यूं हैं। उन्होंने का नहीं ये हमारी संस्कृती है, हम हमेशा भारत से जुड़े रहें। शायद ये लोग उनमें से हैं, जो काफी समय पहले वहाँ चले गए थे। वे अबु संस्कृती का हिस्सा बन गए हैं। वे वैसे दिखते हैं, उनकी हर चीज वैसी है। हजारों साल पहले की बात होगी, उन्हें घर की याद सता रही होगी। जब आपको घर की याद आती है, तो आप अपनी बेटी का नाम इंडिया रखते हैं, जिससे आप रोज इंडिया इंडिया बोल सकते हैं। क्योंकि मुझे अपना देश याद आ रहा है, तो वो परंपरा आज भी वहाँ है, लेकिन तब भी वहाँ उन्होंने इसे हिंद या हिंदुस्तान कहा, हलाकि हमारे इस उप महाद्वीप में बहुत से रास्ट थे, तो उन्होंने इस देश को हिंदुस्तान क्यूं कहा? एक तो जमीन से जोड़ी पहचान दी गई थी, लेकिन कोई राजनितिक पहचान नहीं थी, कोई भाशाग की पहचान नहीं थी, कोई धार्मिक पहचान नहीं थी, ये बहुत महत्वपून है क्योंकि वे उन दिनों भी ये नहीं समझ पायते कि हम कौन थे, जैसे कि आज भी का उतर दे सकते हैं कि मैं कौन हूँ, तो हम आज भी पता नहीं लगा पाते कि हम कौन हैं, क्योंकि ये खोज की जमीन रही है, कभी भी विश्वास की जमीन नहीं रही, अगर आपको धर्म चाहिए, मूल रूप से, जब कोई कहता है मैं धार्मिक हूँ, तो वे कहते हैं मैं विश्वासी हूँ, है ना, आई ये विश्वास शब्द को समझें, आप में से कितने लोगों को ये विश्वास है कि आपके दो हाथ हैं, ऐसे सारे लोग कृपया कम से कम एक हाथ उठाएं, आप विश्वास करते हैं कि आपके दो हाथ हैं, या आप जानते हैं कि आपके द लेकिन आप बहुत सी चीजों में विश्वास करते हैं, आप स्वर्ग में विश्वास करते हैं, इश्वर में, आप बहुत सारी चीजों में विश्वास करते हैं, क्यूं विश्वास? सिर्फ इसलिए, क्योंकि आप अपने जीवन में इतने सच्चे भी नहीं बन पाए, कि आ बहुत इंसानियत से भरा और शांदार काम होगा अगर आप कहें कि मैं जो कुछ नहीं जानता मैं उसे नहीं जानता है ना मैं नहीं जानता एक जबरदस संभावना है जब आप इमानदारी से अपने अंदर ये कहते हैं मैं नहीं जानता तो जानने की लालसा जानने की स्पष्टता के बिना आत्म विश्वास होना मानफता के साथ सबसे खतरनाक चीज घटी है आत्म विश्वास सभी प्रकार के बेवकूफों में आत्म विश्वास जब आप नहीं जानते तो कम से कम जिजक तो होनी चाहिए है न जब आप स्पष्ट रूप से नहीं देख सकते तो आप में जिजक होनी चाहिए आप इस पस्ट नहीं देख पा रहे हैं फिर भी आत्म विश्वास है तो क्या आप एक मुसीबत नहीं हुए या तो आप खुद के लिए मुसीबत हैं या आसपा सभी के लिए तो ये भूमी कभी भी विश्वास की प्रनालियों से नहीं जोड़ी हुई थी ये हमेशा से खोज करने वालों की भूमी रही है किस चीज की खोज? सत्य और मुक्ति के खोज करता बस कल ही मैं बियच्यू काशी में था अब बस देखिए वहाँ पर सारे देश और आजकल पूरी दुनिया से लोग आ रहे है किस चीज की तलाश में? मुक्ति मुक्ति सबसे अधिक मुल्यवान रही है इस संस्क्रीती में ईश्वर को सबसे अधिक मुल्य नहीं दिया गया आप जिन लोगों की पूजा करते हैं वे सारे लोग इस धर्ती पर किसी न किसी समय पर चले हैं है न? और वे सूपर हीरो नहीं थे वे आकाश से नहीं टपके या हवा में नहीं उडएते या पानी वगरा पर नहीं चले थे वे भी उनहीं मुसीबतों से गुजरे थे वे आज भी रियल स्टेट समस्या में उलजे हैं सतरा या ठारा की उम्र में वे अपने हक से राजा बने क्योंकि उन दिनों में पिता से पुत्र को ये हक मिलता था वे एक यूवा राजकुमारी से शादी करते हैं थोड़े ही समय में कि इन ही राजनितिक परिस्थितियों की वज़स से उनको जंगल भेज दिया जाता है आपके टेलिविजन पर आपने जो कुछ देखा हो या किसी मूवी में आपने सीता राम को जंगल में हनिमून मनाते देखा हो नहीं उन्हें देश से निकाला गया था जंगल जाना कोई पिक्निक नहीं है आप में से अधिकांश लोग शायद ना जानते हो मैं जंगल में अकेले रहा हूँ बिना किसी बाहरी मदद के तीन हफतों के बाद जब मैं घर वापस आता था तो मेरी मा मुझे देखर पहचान नहीं पाती थी क्योंकि सिर से पाउं तक कीडों के काटने के निशान होते थे यहाँ वहाँ आपको कोई पहचान नहीं सकता खास तोर से लड़किया जब वे दो तीन हफते के बाद आएंगी तो आप उनको नहीं पहचान सकते क्योंकि हर चीज सूच जाएगी अगर आप जंगल में रहें तो आपके साथ हर तरह की चीज़ें होंगी तो एक युवा पत्नी को ले जाना जो आदिवासी महिला नहीं है एक राजकुमारी है जंगल जाना कोई पिकनिक या हनिमून नहीं था ये देश निकाला था और मानो इतना ही काफी नहीं था श्री लंका के लोग आए और पत्नी का अभरन करके ले गए हाँ यही वा था न कुछ भी हो वो एक राजा है अगर एक पत्नी चली जाए तो वो एक कोई स्थानिय समाधान खोट सकते थे एक राजा को कई पत्नियों का अधिकार है लेकिन एक चली गई है तो वे अपने ले कोई दूसरी ला सकते थे लेकिन वो आदमी उस महिला को इतना प्रेम करता है कि उन दिनों में जीपियस नहीं था आपको पता नहीं आपको नहीं पता कि श्री लंका असल में है कहाँ पर बस वो और उनके भाई यात्रा कर रहे है मैं चाहता हूँ कि आप उनके यात्रा की कलपना करें अयोध्या से दक्षनी भारत कोई सरल खोज नहीं है कितने लोगों ने अपनी खोई हुई पत्नी को छे हजार साथ हजार वर्ष पहले दो हजार से अधिक किलोमिटर पैदल यात्रा करके खोजा होगा कितने पुरुशों ने ऐसा किया होगा तो वे चले और एक तमिल फौज बनाई फिर श्री लंका गए एक खुबसूरत शहर जलाया एक यूद लड़ा, सैंकडों लोगों को मारा अपनी पत्नी को वापस हासिल किया तो अगर एक आदमी को ये सब करना पड़े तो वो महिला उनके लिए कितना मायने रखती होगी है न? और वे उनको वापस ले आए वो फिर से राजा बनते हैं फिर कुछ गलत हो जाता है तब तक वो गर्वती है देखिए राजा की पत्नी या रानी गर्वती है तो ये कोई मामली बात नहीं है ये उस राष्ट का भविश्य है ये एक बड़ी बात है ये कोई मामली बात नहीं है और वे तब तक एक बड़े समराठ हो गए थे, लेकिन कुछ गरबड़ी हो जाती है, और वे अपने पत्नी को फिर से जंगल भेज देते हैं, कोई सोनग्राम नहीं, तो उनको पता नहीं कि बच्चा लड़का है या लड़की, लड़के हैं या लड़कियां, ये राजा के ल विशे के लिए हर तरह से महत्वपूर्ण है, लेकिन उनको नहीं पता, वे अपने पत्नी को जंगल भेज देते हैं, फिर वे दो लड़कों को जनम देती हैं, उनको नहीं पता, अगर किसी व्यक्ति के जीवन में वाकई कोई भ्यानक घटना होनी हो, तो वो ये कि जाने अ जाने में वो अपने ही बच्चों को मार दे, ये सबसे बुरी चीज आपके साथ होगी, है न? उन्होंने अपने बच्चों को लगभग मार ही डाला था, उनसे योद लड़ा, उनका इरादा तो मार ही देने का था, ना जानते हुए कि वे उनके ही बच्चे हैं, सौभागे से ये नहीं हुआ, लेकिन फिर भी वे अपनी पत्नी को फिर से नहीं देख पाए, वे जंगल में ही मर गई, आप इसे एक सफल कथा नहीं कह सकते, है न? हलो? आप इसे सफल कथा नहीं कह सकते, तो फिर हम इस आदमी की पूजा क्यूं करते हैं, इस व्यक्ति को महान क्यूं सीधी सी बात है कि जीवन ने उनके साथ जो कुछ भी किया, दूसरों के जीवन में एक भी वैसी चीज होती तो वे तूट जाते, वे हादसों का एक सिलसिला हैं, लेकिन इन सभी बातों के बावजूद भी वे गुस्सा नहीं हुए, वे परिशानी, नफरत से नहीं भरे, उन उन्होंने कुछ और जबरदस्त किया, रावन को मार देने के बाद, वे हिमाले में एक बरस का प्राइश्यत करना चाते थे, उनके भाई लक्षमन ने कहा, आप पागल हो गएं, आपने एक आदमी को मारा, जिसे हमें मारना था, उसने आपकी पतनी का फरन किया था, तो फि उस इनसान के लिए प्राइश्यत क्यों करना चाते हैं, उन्होंने का देखो, उसमें दस मूल सुभाव थे, उसके नौ गुन मैंने मार डाले, कोई पश्चाताप नहीं, लेकिन वो एक महान भक्त भी था, और मैंने बाकी सारी चीज़ों के साथ उस भक्त को भी मार डाला, इसके लिए मुझे तब करना होगा, क्योंकि ये व्यक्ति अपने आसपास होने वाली घटनाओं से मुक्त था, दुनिया के सबसे भेंकर कष्ट उसकी ओर आए, वो जैसा था, वैसा बना रहा, इस आजादी को जीवन मुक्ति कहते हैं, यही वो आजादी है, जिसके लिए ह हम उनके सामने नतमस्तक होते हैं, इसलिए नहीं कि वो महान हीरो थे या सफल व्यक्ति थे, तो इस संस्कृति में अकेली मूल्यवान चीज, जीवन की प्रक्रिया से मुक्ति को हासिल करना है, जीवन आपके सामने जो परिस्थितियां पहके, यह आपका चुनाव नहीं है, वो आपके सामने अलग-अलग परिस्थितियां फेकेगा आप उन्हें किस रूप में बदलते हैं? ये आपका चुनाव है, है न? तो हमने हमेशा इस संस्क्रीती में कहा है आजकर लोग उपर वाले की बात करने लगे हैं वरना इस संस्कृति में हमने हमेशा आपको बताया है कि आपका जीवन आपका कर्म है हाँ या ना तो इसका क्या मतलब है इसका अर्थ है आपका जीवन आपका बनाया हुआ है उपर कोई बैठा आपके जीवन को मैनेज नहीं कर रहा है देखे आप एक गोल ग्रह पर है और य ये नहीं पता कि उपर कहा है, लेकिन आपको ये पता है कि उपर कौन है, ये गंभीर समस्या है, नहीं है हसने वाली बात नहीं है, क्योंकि ये लोगों का जीवन ले रहा है, जीवन लेने का अर्थ ये नहीं है, कि लोग मारे जा रहे हैं, वो भी हो रहा है, वो एक अलग माम लेकिन जीवन लेने का अर्थ है कि अपना जीवन खुद बनाने के जगा आप उपर देखकर चल रहे हैं। हमने हमेशा कहा कि आपका जीवन आपका कर्म है, आप जो बनाते हैं वही सब कुछ है, जो कुछ आपके सामने आ रहा है वो आपके हाथ में नहीं है, लेकिन आप इसे क्या रूप देते हैं वो सौ प्रतिशत आपके उपर है, तो विचार इतना सा है कि इस संस्कृती की बुन दूलकर क्रिकेट का भगवान है, जीवन के किसी भी शेत्र में जब इनसान अधिक महानता हासिल करता है, किसी सामानी इनसानी स्तर से अधिक, तो हम कहने लगते हैं, ओ, वो भगवान के समान है, वो देव है, यहाँ भगवान शब्द का इस्तमाल सबसे उची हस्ती के रू परोड़ देवी देवता हैं, आपको और अधिक बनाने चाहिए, कोई समस्या नहीं है, क्योंकि ये इस पृत्वी की अकेली ऐसी संस्कृती है, जो समस्ती है कि भगवान हमने बनाया है, सभी को लगता है कि भगवान ने उन्हें बनाया है, इस समय पूरे देश में गनेश च पूरी भावनाय, भजन, नृत्य, संगीत, हर चीज, लेकिन जब जाने का समय आता है, हम उनको पानी में विसरजित कर देते हैं, हमने भगवान को बनाया, उनकी पूजा की, उसका अनन लिया, और उनका इस्तमाल करके खुद को उर्जा से भरा, और जब सब हो गया, हमने उनको पानी में घोल दिया, ये सपष्ट रूप से दिखाता है, कि हमें इस बात की समझ है, कि भगवान हमारी रचना है, है ना, तो यहां पर सिर्फ आध्यात्मिक प्रक्रिया रही है, अनेक आध्यात्मिक प्रक्रिया हैं, लेकिन धर्म कभी नहीं था, हम मुकाबला करते वे धार्मिक बन गए, जब बाहरी ताकते आईं और बहुत सारा मुकाबला हुआ, तो हम भी संगठित होने का प्रयास करने लगे, लेकिन आप इस संस्कृति को कभी संगठित नहीं कर सकते हैं, क्योंकि अगर तीन लोग हैं, तो राय पांच हैं, एक ही घर में दस भगवा या आप युवा हैं, अपनी दादी मा की बाचीत को सुनिये, अध्यात्मिक बाचीत नहीं, रोज की बाचीत को सुनिये, तो आप पाएंगे कि इस देश में कर्म, प्रारव्ध, मुक्ती, मोक्ष, शब्दों के बिना कोई बाचीत पूरी नहीं होती है, ये इस बात की पूचा लक्ष है, सुर्ग्या भगवान नहीं. प्रस्तूती के लिए भी धन्यवाद देना चाहते हैं. मुझे विश्वास है कि हम सभी ने इसे पसंद किया, और ईशा सम्स्कृती को कलरी प्रदर्शन के लिए धन्यवाद. क्या मैं कुछ शब्द कह सकता हूँ? इस अवसर पर मैं बस आप लोगों को ये ध्यान दिलाना चाहता हूँ, कि आप जैसा कि आपने कहा 8000 लोग, 500 शोद करता और बाकी लोग अनेक प्रकार की पढ़ाई कर रहे हैं. लेकिन मैं चाहता हूँ कि आप समझें कि आप इस देश के लाखों युवाओं में से कुछ विशेश लोग हैं, आपको इस विशिष्ट संस्थान में होने का विशेश लाभासिल है, जिस तरह की सुविधा और दूसरी चीजें जो यहाँ पर हैं, इस देश के अधिकांश लोग ऐसी सुविधाओं के सपने भी नहीं देख पाते, ठीक है? देखिए आपको यह जरूर समझना चाहिए, कि जब आप युवा होते हैं, तो यह सबसे जरूरी है कि जीने के जल्दबाजी में ना रहें, यह खुद को बनाने का समय है, यह आपके शरीर को बनाने, मस्त अपने दृष्टिकून को बनाने का समय है, जिससे कि आपके अस्तित्व के शितिच का विस्तार हो, आपके जीवन के इस समय का निवेश उसमें होना चाहिए, क्योंकि जैसा कि मैंने पहले कहा, केवल महान मानवों के निर्मान से ही महान समाज, राष्ट्र और विश्व का निर्मान होता है, तो ये मेरी इच्छा और आशिरवाद है, कि आप सभी युनिवर्सिटी में अपने इस समय का अच्छा उप्योग करें, जिससे कि आप एक सच्चे बहतरीन मानव के रूप में भविश्य में मानवता के कल्यान के लिए योगदान कर सकें, आपका बहुत बहुत धन्यवाद